तो चलिए शुरू करते हैं। देख सालवी, मैं अभी भी कह रही हूँ मेरी बात मान जा, क्यों फालतू में पंगे ले रही है भूतों से। सालवी फ्रस्ट्रेट होकर, ओफो तेरा बक बक कभी बंद होता भी है। विभा तुझे मेरी बात बक बक लग रही है तो लगे, लेकिन मैं फिर भी यही कहूंगी मत जा वहाँ, क्योंकि वहाँ से कोई भी लड़की जिंदा वापस नहीं आती है। सालवी चिढ़ते हुए, तू थोड़ी देर शांत रह ले माते और शांति से मुझे मेरा काम करने दे। विभा ओके, तुझे जो करना है कर, पर मैं पहले ही बता देती हूँ अंदर जाना खतरे से खाली नहीं है। सालवी तू इतना डरती क्यों है यार, अपने मन में थोड़ा क्यूरियोसिटी जगा, ये सोच अंदर कहीं कोई खजाना तो नहीं छुपा है। विभा मुंह बनाती हुई, खजाना का तो नहीं पता, लेकिन अंदर जाकर भूत से जरूर मुलाकात हो जाएगी। सालवी बहन मुझे लगता है तेरी इस नेगेटिविटी की कोई तोड़ ही नहीं बनी है। विभा परेशान होकर, ये मेरी नेगेटिविटी नहीं है, तू खुद सोचना इतने सारे लोग मिलकर झूठ क्यों बोलेंगे। सालवी ये सब अफवाहें हैं विभू, कोई भूत वूत नहीं होता। विभा इमोशनल होकर, और अगर अंदर सचमुच भूत मिल गया तो, अगर तुझे कुछ हो गया तो मेरी एक ही तो सहेली है, मैं तुझे खोना नहीं चाहती यार। सालवी I promise मैं पार्क के अंदर जाऊंगी भी और जिंदा वापस भी आऊंगी। विभा तुझे बस यही जानना है ना कि अंदर क्या है, तो हम विशाल और उदय को अंदर भेज देते हैं, वे दोनों हमसे बेहतर न्यूज कवर कर सकते हैं। सालवी नहीं विभू, हम उन्हें अंदर नहीं भेज सकते क्योंकि लड़कों को अंदर कोई खतरा नहीं है, अगर हमने इन्हें अंदर भेजा तो वे दोनों वहां मजे से घूमकर सही सलामत वापस आ जाएंगे और फिर हमें ये कभी पता नहीं चल पाएगा कि अंदर ऐसा क्या है जो सिर्फ औरतों का ही दुश्मन है। विभा तू सिर्फ इतनी सी बात जानने के, के लिए अपनी जान खतरे में डालना चाहती है। सालवी बात सिर्फ इतनी सी ही होती तो मैं खुद को खतरे में डालने के बारे में कभी नहीं सोचती, लेकिन बात कई मासूम जिंदगी की है। विभू तू ही सोचना, आज तक इस पार्क में कितनी ही मासूम औरतों ने अपनी जानें गंवाई है और आज तक भी उन्हें इंसाफ नहीं मिल पाई है, बल्कि आए दिन ये मौत का सिलसिला बढ़ता ही जा रहा है। हर महीने कई लड़कियों की जानें यहाँ जाती है और प्रशासन मूक दर्शक बनी हुई है, कोई इंक्वायरी नहीं, कोई ठोस कार्रवाई नहीं, बस भूतों का नाम देकर मामला रफा दफा कर देते हैं। तुझे ये कुछ अजीब नहीं लगता? विभा तू ग्रेट है यार, अपनी जान पर खेलकर दूसरों की जान बचाना चाहती है। सालवी मुस्कुराती हुई, मैं तो बस अपनी एक छोटी सी कोशिश करना चाहती हूँ, अपने न्यूज रिपोर्टर होने का फर्ज निभाना चाहती हूँ, क्या पता मैं किसी का भला कर पाऊँ। अपनी बात खत्म करके सालवी उस बड़े से गेट पर लगे ताले को फिर से तोड़ने की कोशिश करने लगी, लेकिन काफी मशक्कत करने के बाद भी वो उस ताले को तोड़ नहीं पा रही थी। विभा एक घंटे से हम इस ताले को पीट रहे हैं लेकिन अब तक भी इसे तोड़ नहीं पाए हैं, अब तो समझ जाए यार ये भगवान का संकेत है तुम्हें अंदर जाने से रोकने के लिए। सालवी ने उसकी बातों को इग्नोर करते हुए कहा, मेरे पास एक मास्टर की है जिसे मैंने एक लाइब्रेरी से चुराई थी, बट इस वक्त वो मेरे पास नहीं है, बल्कि मेरे पास में है और मेरा पास स्कूटी की डिग्गी में है। विभा, अच्छा तो वो मैं लेके आऊं। सालवी, नहीं तू रहने दे, मैं खुद ही लेकर आती हूँ। इतना कहकर सालवी सड़क की ओर चली गई जहां उसने एक किनारे पर अपनी स्कूटी पार्क की हुई थी। और सालवी के जाने के बाद विभा यहाँ इस बंद गेट के सामने अकेली खड़ी थी जिस पर बड़ा सा ताला लटका हुआ था। ये गेट वैसे तो काफी पुराना था और इसकी डिजाइन भी काफी ओल्ड थी, लेकिन इसकी चमक अभी तक बरकरार थी। ऐसा लगता था जैसे इसे अभी अभी ही लगाया गया है। सालवी को गए अब थ्री मिनट से ऊपर हो गए थे और अब विभा को यहाँ डर लगने लगा था क्योंकि इस सुनसान सी जगह पर वो इस वक्त बिल्कुल अकेली थी। डर के मारे अब वो चारों ओर नजरें दौड़ाने लगी कि कहीं कोई छिपकर तो नहीं बैठा है, लेकिन बड़े बड़े पेड़ों और घनी झाड़ियों के अलावा उसे यहाँ कोई भी नजर नहीं आया। तभी उसकी नजर गेट के साइड में लगे एक साइन बोर्ड पर पड़ी जिस पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था डेविल पार्क और उसी के नीचे स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ था, इस पार्क में महिलाओं का प्रवेश वर्जित है। ये पढ़ने के बाद तो विभा का डर अब और ज्यादा बढ़ गया और अब वो यहाँ से भाग जाना चाहती थी, लेकिन पता नहीं क्यों उसके पैर एकदम से जम गए थे, शायद डर की वजह से या फिर उसके पैर सचमुच ही जम गए थे। तभी उसे ऐसा लगा कोई उसके पीछे खड़ा है। उसने बिना देरी किए झट से अपने पीछे देखा, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं था। तभी उसकी नजर गेट पर पड़ी और वो उसे देखकर एकदम हैरान रह गई क्योंकि गेट खुली हुई थी, ताला भी नीचे जमीन पर पड़ी हुई थी और इतनी भारी गेट हल्की हवा के झोंके से ही हिल रही थी। लेकिन ये कैसे खुली और कब खुली विभा को कोई आइडिया नहीं था। वो तो हैरानी से बस आंखें फाड़े इस गेट को ही देख रही थी। लगभग वन घंटे से वो और उसकी बेस्ट फ्रेंड सालवी गेट पर लगे इस बड़े से ताले को तोड़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वे दोनों इसे एक इंच भी जख्मी नहीं कर पाए थे। लेकिन अब अब वो ताला अपने आप खुल गया है, यहाँ तक कि गेट भी खुली हुई है, पर ये खुली कैसे और किसने खोली? विभा यही सब सोच रही थी कि उसकी नजर गेट के अंदर के नजारे पर पड़ी और वो मंत्रमुग्ध सी बस देखती ही रह गई। अब उसे ऐसा लग रहा था जैसे इस गेट के उस पार स्वर्ग है। उसने आज तक ना जाने प्रकृति के कितने सुंदर नजारे देखे थे, लेकिन जो सुंदरता उसे इस वक्त गेट के भीतर दिखाई दे रही थी ये तो उसने जिंदगी में पहली बार देखी थी। अब तो वो खुद को भीतर जाने से रोक नहीं पा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे ये नजारे उसे अपनी ओर आकर्षित कर रही है। वहां के सुंदर रंग बिरंगे फूल और उड़ती हुई तितलियां, ऊंचे ऊंचे पेड़ों से गिरते पीले नारंगी रंग के पत्ते और पहाड़ से गिरते झरने का दूध जैसा पानी उसे मोहित कर रही थी।
एक मनमोहक सी खुशबू फैली हुई थी वहां के वातावरण में जो विभा तक पहुंच रही थी और विभा इस खुशबू की जादू में खोने सी लगी थी। तभी एक नन्हा प्यारा सा खरगोश विभा को नजर आया जो उसे इशारे से गेट के अंदर बुला रहा था। विभा ने अब बिना कुछ सोचे समझे अपने कदम गेट के भीतर की ओर बढ़ा दिया, पर तभी उसे ख्याल आया अंदर जाना मना है। अब वो पलटकर दूर सड़क की ओर देखने लगी, पर उसे साल्वी कहीं नजर नहीं आई। उसने अब फिर से अपनी नजरें गेट के अंदर की तरफ कर दिया और एकाएक चौंक पड़ी क्योंकि साल्वी अंदर थी गेट के अंदर। पर वो तो मास्टर की लेने गई थी ना, तो फिर वो अंदर कैसे और वो कब गेट के अंदर चली गई? विभा ने तो उसे देखा ही नहीं। तभी उसे साल्वी की आवाज आई, हे विभू तू वहाँ क्या कर रही है, अंदर आ ना, देख कितना अच्छा सीन है। विभा अब कश्मश में थी। वो सामने का दृश्य देखकर गेट के अंदर जाना भी चाहती थी, लेकिन उसका दिल उसे वहां से भाग जाने को कह रहा था। तभी साल्वी ने फिर कहा, विभू चलना सेल्फी क्लिक करते हैं, अच्छी पिक्चर आएगी यहाँ। ये कहकर साल्वी सेल्फीज लेने लगी और अब विभा भी खुद को रोक नहीं पाई और गेट के अंदर चली गई। अंदर आते ही विभा ने पहले अपने आसपास के नज़ारे को देखा और इतनी खूबसूरत दुनिया में खुद को पाकर उसके होठों पर बड़ी सी स्माइल आ गई। अब वो चहकती हुई बोली, वाओ सालू क्या नज़ारा है यार, कहीं ये स्वर्ग तो नहीं। ये कहने के बाद उसने भी अपना फोन निकाल लिया और साल्वी की तरह सेल्फीज क्लिक करने लगी। तभी उसे फिर से साल्वी की आवाज सुनाई दी, विभू भाग। ये आवाज सुनते ही विभा ने गेट के बाहर देखा जहां साल्वी खड़ी थी। उसकी आंखों में खौफ नजर आ रहा था और वो डर के मारे थर थर कांप रही थी। उसे ऐसे देखकर विभा ने हैरानी से कहा, क्या हुआ तुझे, ऐसे कांप क्यों रही है और गेट के बाहर कब चली गई तू? उसके ये शब्द पूरे भी नहीं हो पाए थे कि हमेशा हमेशा के लिए उसकी आवाज बंद हो गई। आंखें बंद करने से पहले विभा ने देखा कोई शख्स छुरा लेकर उसके सामने खड़ा है। छुरा से खून की बूंदें टपक रही है और वो शख्स बेसाख्ता मुस्कुरा रहा है। इस घटना को अब पूरे दो दिन बीत चुके थे, लेकिन साल्वी अब तक बेहोश थी। दो दिन पहले उसकी नजरों के सामने किसी ने उसकी बेस्ट फ्रेंड को मार डाला था और वो ये दर्दनाक दृश्य देखकर तुरंत बेहोश हो गई थी। गनीमत वो उस वक्त गेट के बाहर थी, अगर अंदर होती तो शायद आज उसकी भी सांसें थम चुकी होती। घटना की खबर लगते ही पुलिस तत्काल हरकत में आ गई, लेकिन हर बार की तरह इस बार भी बिना किसी तहकीकात के इस घटना को किसी सीरियल किलर का काम बताकर रफा दफा कर दिया गया। सच तो ये है कि ऐसी घटनाएं इस शहर में सालों से होती आ रही है और कई दफा इसकी बारीकी से तहकीकात भी किया गया, लेकिन परिणाम कुछ भी नहीं मिला। आज तक कोई भी उस हत्यारे को पकड़ नहीं पाया जो उस पार्क में बेरहमी से लड़कियों का कत्ल करता है। इसलिए अब प्रशासन ने इस ओर ज्यादा ध्यान देना ही छोड़ दिया है। वैसे तो प्रशासन की इस लापरवाही को लेकर आम जनता में काफी आक्रोश है और कई बार डटकर विरोध भी किया जाता है, लेकिन इस बार तो यह मामला ठंडा होने का नाम ही नहीं ले रहा था, बल्कि और भी तुल पकड़ता जा रहा था, जिसे हवा देने के लिए मीडिया वाले कोई कसर नहीं छोड़ रहे थे। अब तक अखबारों में कई तरह के लंबे लंबे आर्टिकल्स छापे जा चुके थे और न्यूज चैनल वालों ने भी अपना बेड़ा उठाया हुआ था। सोशल मीडिया में भी जमकर आग भड़की हुई थी। आखिर ये आम जनता की सुरक्षा का सवाल है और इसमें प्रशासन की लापरवाही सचमुच शर्मनाक है। सुबह के सेवन बजे थे और अनामिका चाय पीती हुई अखबार पढ़ रही थी। इसमें कोई दो राय नहीं कि वो इस वक्त डेविल पार्क में हुई इस तत्कालिक घटना के बारे में ही पढ़ रही थी। कुछ देर बाद उसने अखबार साइड में रख दिया और किसी गहन सोच में डूब गई। सुबह सुबह दिल दहला देने वाली इस घटना की खबर पढ़कर उसका मन अशांत हो गया था, क्योंकि यह घटना वाकई उसकी खुद की भी सुरक्षा पर बड़ा सवाल था। वैसे भी यह शहर उसके लिए अभी अनजान है क्योंकि उसे बेंगलुरु शिफ्ट हुए अभी सिर्फ एक महीना ही हुआ है। कुछ देर बाद अनामिका अपनी चाय का कप उठाकर किचन में आ गई। उसके बाद कुकर में दाल चढ़ाकर वो दोबारा लिविंग रूम में आ गई और सोफे पर जाकर बैठ गई। उसके हसीन चेहरे पर इस वक्त शिकन नजर आ रही थी, लेकिन उसकी खूबसूरत नीली आंखों में उत्सुकता की झलक दिख रही थी। वो जब से इस शहर में आई थी तब से उसने लोगों की जुबान से डेविल पार्क की चर्चा खूब सुनी थी। लोग उस पार्क के बारे में तरह तरह की बातें किया करते थे। कोई कहता डेविल पार्क में प्यासी आत्मा रहती है तो कोई कहता ये किसी सीरियल किलर का काम है, कोई कहता वहाँ चुड़ैल रहती है तो कोई कहता वो गुंडे बदमाशों का बसेरा है। लोग अपने अपने कयास लगाते रहते थे, लेकिन इन घटनाओं के पीछे की हकीकत क्या है ये आज तक कोई नहीं जान पाया है। ये सभी बातें सुन सुनकर अनामिका के मन में अब डेविल पार्क को लेकर उत्सुकता बढ़ गई है। खासकर उसने जब से ये सुना है कि उस पार्क में जाने के बाद कोई भी औरत जिंदा नहीं लौटती है, तब से तो वो उत्सुकता के मारे मरी जा रही है। वैसे भी वो बचपन से जिज्ञासु प्रवृत्ति की रही। अनामिका ने अब अपने कंधे तक आते बालों को समेटा और उसमें क्लेचर फांसते हुए कहा, आखिर क्या है इस डेविल पार्क का राज? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं खींची चली जा रही हूँ उसके पास। तभी उसके कानों में ध्रुव के चिल्लाने की आवाज आई, ओफो अनु तुम कब सुधरोगी यार। अनामिका उफ, ये आफत उठ गया। अनामिका ने जैसे ही एक प्यारी सी शिकायत भरी आवाज सुनी वो मुस्कुराती हुई बेडरूम की ओर चली गई और वहां पहुंचते ही उसने देखा एक क्यूट सा लड़का मीरा के सामने खड़ा होकर अपने बालों को सेट कर रहा है। साथ ही अनामिका को जमकर कोसे जा रहा है, ये अनु भी ना कोई काम की नहीं है, मुझसे कहती है मैं शैतानियां करता हूँ, पर खुद तो मुझसे भी बड़ी शैतान है। रोज इतनी सुबह सुबह उठ जाती हैं और अकेली ही वॉक पर चली जाती हैं, मुझे कभी अपने साथ ले जाती ही नहीं है। मैंने कितनी बार कहा है मैं अब बच्चा नहीं रहा, बड़ा हो चुका हूँ, मुझे भी अब जिम सिम जाना है, डोले सोले बनाना है, लेकिन नहीं, उन्हें तो मैं कोई दूध पीता बच्चा लगता हूँ। अब अनामिका उसके पीछे जाकर खड़ी हो गई और अपने चेहरे पर झूठे गुस्से का एक्सप्रेशन बनाकर मिरर में उसका चेहरा देखने लगी। अचानक अपने पीछे अनामिका को देखकर वो लड़का हड़बड़ा गया और अपने होंठों पर जबरदस्ती की मुस्कान लाते हुए कहा, गुड मॉर्निंग ब्यूटीफुल, आप यहाँ कब आई? अनामिका ने मुंह बनाकर कहा, जब आप मेरी बुराइयां किए जा रहे थे। ये सुनकर उस लड़के ने कहा, ओफो, कानों का इलाज करवा लो, मैं ध्रुव ओबरॉय पूरे होशो हवास के साथ आपकी बुराई नहीं तारीफ कर रहा था। अनामिका को उसकी बात सुनकर हंसी आ गई, लेकिन उसने अपनी आंखें छोटी करके कहा, अच्छा जी। ध्रुव अब अनामिका के चारों ओर अपनी बाहें लपेटते हुए बोला, हाँ जी। अनामिका अब उसके माथे को चूमती हुई बोली, मेरी जान। ध्रुव ने भी उसके माथे को चूमते हुए कहा, आई लव you मम्मा। अनामिका उसे वॉशरूम के दरवाजे के पास उतारती हुई बोली, I love you too sweetheart, चलो अब जल्दी जल्दी फ्रेश होकर आ जाओ, मम्मा तुम्हारा फेवरेट ब्रेकफास्ट बना रही है। ये सुनते ही ध्रुव ने फौरन वॉशरूम का दरवाजा बंद कर लिया और अंदर से चिल्लाते हुए कहा, अब जाओ भी अनु, मेरा ब्रेकफास्ट तैयार करो, ऐसे खड़े खड़े दरवाजे को घूरो मत। अनामिका ने अपने इस नन्हे शैतान की बात सुनी तो उसके होठों पर बड़ी सी मुस्कुराहट आ गई और वो वहां से किचन की तरफ चली गई ताकि वो दोनों माँ बेटे के लिए नाश्ते की व्यवस्था कर सके। आप सोच रहे होंगे ये अनामिका कौन है, तो चलिए हम आपको मिलवाते हैं अनु उर्फ अनामिका से। अनामिका नीली आंखों वाली एक बेहद खूबसूरत सी लड़की है जिसकी उम्र अभी 24 साल है। सुंदर होने के साथ साथ वो स्वाभिमानी और आत्मनिर्भर भी है। ध्रुव उसका बेटा है जो अब 4 साल का हो चुका है। दरअसल ध्रुव उसका खुद का बेटा नहीं है, लेकिन उसने दुनिया वालों को यही बता रखा है कि ध्रुव उसका ही बेटा है और ध्रुव को भी यही लगता है कि अनामिका ही उसकी माँ है। इन दोनों माँ बेटे का इस दुनिया में एक दूसरे के सिवा और कोई भी नहीं है। अनामिका तो बचपन से ही अनाथ थी, लेकिन अभय के जाने के बाद वो अपनी जिंदगी में बिल्कुल अकेली हो गई थी। उसे तो अभी भी यकीन नहीं होता अभय उसे छोड़कर चला गया है। पर अनामिका अब खुश है, वो अब अपनी जिंदगी में आगे बढ़ गई है। उसके पास अब उसका बेटा ध्रुव है जो उसकी जिंदगी की खुशी है और उसके जीने का सहारा भी है और शायद ध्रुव की वजह से ही अनामिका अभय के जाने के बाद खुद को बुरी तरह टूटने से रोक पाई थी। ध्रुव के जन्म के बाद अनामिका के लिए जिंदगी बहुत मुश्किल हो गई थी। उस वक्त उसे सहारे की जरूरत थी, लेकिन उसका कोई अपना नहीं था। अनामिका उस वक्त सिर्फ 20 साल की थी और उसकी पढ़ाई भी पूरी नहीं हुई थी। उसके पास कोई जॉब भी नहीं था, पर ध्रुव की माँ उसके लिए काफी सारे पैसे छोड़ गई थी, इसलिए उसने कई महीनों तक आराम से सर्वाइव कर लिया। लेकिन वे पैसे भी धीरे धीरे खत्म होते जा रहे थे और अनामिका की जिंदगी धीरे धीरे नए दुखों की ओर बढ़ती जा रही थी। पर अब दुख के बादल छट चुके हैं। अनामिका ने अब अपनी पढ़ाई पूरी कर ली है, अपने बच्चे को भी संभाल लिया है और अब उसके पास हाई प्रोफाइल जॉब भी है जिसे उसने कड़ी मेहनत से हासिल किया है। अब वो पहले से कई ज्यादा होशियार हो गई है, उसकी जिंदगी भी अब संवर गई है, लेकिन एक पार्टनर की कमी किसे नहीं खलती।
लगभग टू घंटे बाद दोनों माँ बेटा घर से तैयार होकर निकले और घर से ही कुछ दूर रोड के किनारे जाकर खड़े हो गए। ध्रुव की स्कूल वेन अब बस आने ही वाली थी, साथ ही कैब वाले भैया भी आने वाले थे जो अनामिका को हर रोज उसके ऑफिस छोड़ते हैं। वैसे तो इस कॉलोनी में शिफ्ट हुए अनामिका को अब वन महीना हो चुका है, लेकिन उसने अभी तक यहाँ सिर्फ एक आंटी से ही अपनी जान पहचान बनाई थी जो यहाँ हर रोज अपने पोते को स्कूल वेन तक छोड़ने के लिए आती हैं। आज भी वे रोज की तरह अपने पोते को लेकर यहाँ आई हुई थीं और अनामिका को यहाँ देखकर वे उससे बातें करने के लिए उसके पास आ गई थीं। अनामिका ने जब उन्हें देखा तो उसने मुस्कुराती हुई उनका हाल पूछा, गुड मॉर्निंग शीतल आंटी, कैसी हैं आप? आंटी मुस्कुराती हुई बोली, मैं तो ठीक हूँ, तुम बताओ कैसी हो और तुम्हारा जॉब कैसा चल रहा है? अनामिका मुस्कुराती हुई बोली, मैं भी ठीक हूँ और मेरा जॉब भी बढ़िया चल रहा है। आंटी ने अब अपने आसपास देखा, उसके बाद अनामिका के थोड़ा और करीब आकर धीरे से बोली, तुम काला टीका लगाकर निकला करो, इस कॉलोनी की औरतों की नज़र तुम पर ही जमी रहती है, कहीं तुम्हें उनकी बुरी नज़र ना लग जाए। आंटी की ये बात सुनकर अनामिका को जमकर हंसी आई, लेकिन उसने खुद को कंट्रोल कर लिया, पर अपनी उत्सुकता वो रोक भी नहीं पाई और पूछ बैठी, आंटी क्या काला टीका लगाने से सचमुच किसी की नज़र नहीं लगती? अनामिका की बात सुनकर कुछ देर तो वो आंटी हैरानी से उसे देखती रही, लेकिन फिर मुस्कुराती हुई बोली, तुम्हारा यही भोलापन मुझे अच्छा लगता है, तुम बेबाकी से कुछ भी पूछ लेती हो, अगर तुम्हारी माँ होती तो तुम्हें इन सब चीजों के बारे में बताती, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तुम्हें बताती हूँ। अनामिका अब ध्यान से आंटी की बातें सुनने लगी। आंटी ने अपनी बात आगे जारी रखते हुए कहा, काला टीका एक रक्षा कवच की तरह होता है जो लोगों की बुरी नज़र से हमारी रक्षा करता है, और सिर्फ लोगों की नज़र से ही नहीं बल्कि ये बुरी शक्तियों की बुरी नज़र से भी हमें बचाता है। ये सुनकर अनामिका को थोड़ी निराशा हुई क्योंकि वो इन बुरी शक्तियां भूत प्रेत वगैरह में विश्वास नहीं करती, उसे ये सब अंधविश्वास लगता है। कुछ देर बाद स्कूल वेन आ गई और ध्रुव अपनी मम्मा के गले लगने के बाद वेन के अंदर जाने लगा, लेकिन तभी अनामिका ने ध्रुव को रोक लिया और अपनी आंख से थोड़ा सा काजल निकालकर उसके कान के पीछे लगा दिया। आंटी इन दोनों को देखकर मुस्कुरा उठी। अब वेन वहां से जा चुकी थी, लेकिन अनामिका स्तब्ध सी खड़ी थी क्योंकि अभी अभी उसने जो किया वो अनबिलीवेबल था। उसने अभी अभी काला टीका लगाया था जो अनामिका के हिसाब से अंधविश्वास है। शायद काला टीका अंधविश्वास हो सकता है, लेकिन अनामिका ने जो किया वो माँ की ममता है, क्योंकि एक माँ अपने बच्चे की सुरक्षा के लिए अंधविश्वास पर भी यकीन करने से परहेज नहीं करती है। अनामिका ने भले ही ध्रुव को जन्म नहीं है, लेकिन फिर भी वो उसकी सगी माँ से बढ़कर है। अनामिका के दिल में ध्रुव के लिए बेहिसाब प्यार और ममता भरा हुआ है और वो ध्रुव को अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करती है। ध्रुव जब इस दुनिया में आया उसी पल से अनामिका उसकी माँ बन गई थी। स्कूल वैन के जाते ही वहां कैब वाला भी आ गया और अनामिका शीतल आंटी को बाय कहकर कैब में बैठ गई। उसे ऑफिस पहुंचने में लगभग आधे घंटे का वक्त लगता है, इसलिए वो इत्मीनान के साथ सीट से टिक गई, लेकिन उसका मन अभी भी उस काला टीका पर ही अटका हुआ था। वो अब भी यही सोच रही थी कि उसने काला टीका लगाकर अंधविश्वास को बढ़ावा दिया है, आइंदा वो ऐसा कभी नहीं करेगी। लगभग आधे घंटे के सफर के बाद कैब ऑफिस के सामने रुकी और अनामिका कैब वाले को thank you भैया कहकर कैब से बाहर निकल गई। उसके बाहर निकलते ही आसपास के लोगों की नजरें उस पर ही ठहर गई। सब अपना काम धंधा छोड़कर बस उसे देखने में भिड़ गए। अनामिका तो कभी कभी इन लोगों से इरिटेट हो जाती थी, पर इसमें इन बेचारों की भी कोई गलती नहीं है, क्योंकि वो है इतनी हसीन कि कोई भी एक नजर में ही उसका दीवाना हो जाए। अनामिका ने सबसे पहले अपनी रिस्ट वॉच पर नजर डाली। वो रोज की तरह आज भी बिल्कुल टाइम पर ऑफिस पहुंची थी। अब वो नजाकत के साथ चलती हुई ऑफिस बिल्डिंग की ओर जाने लगी। उसके होठों पर इस वक्त छोटी सी मुस्कान थी और चेहरे का एक्सप्रेशन थोड़ा सीरियस था। रास्ते में मिलने वाला हर शख्स उसे ग्रीट करता जा रहा था और वो भी पोलाइटली सबको ग्रीट का जवाब देती जा रही थी। बिल्डिंग की लिफ्ट में एंटर करते ही उसने फोर्थ फ्लोर का बटन प्रेस कर दिया। कुछ देर बाद लिफ्ट का दरवाजा खुला और वो वहां से निकलकर अपने केबिन की ओर बढ़ गई। जब सबने देखा अनामिका वहां आ चुकी है तो सबने खुद को थोड़ा वेल डिसिप्लिन बना लिया, क्योंकि अनामिका को डिसिप्लिन में रहने वाले लोग पसंद हैं। अपने केबिन में आते ही अनामिका ने सबसे पहले अपनी असिस्टेंट को बुलाया और आज का अपडेट लेने लगी। उसकी असिस्टेंट का नाम जूही भारद्वाज है, जिसे कंपनी ने ही अनामिका के लिए अपॉइंट किया था जब वो प्रमोशन के बाद ब्रांच ऑफिस से ट्रांसफर्ड होकर यहाँ हेड ऑफिस आई थी। वैसे तो जूही और अनामिका के बीच अधिकतर प्रोफेशन से रिलेटेड ही बातें होती है, लेकिन इस एक महीने के दरमियान उन दोनों की बॉन्डिंग काफी अच्छी हो गई है। वैसे भी जूही अनामिका से सिर्फ टू साल ही बड़ी है, ऐसे में उनके बीच दोस्ती होना कोई बड़ी बात नहीं है। कुछ देर काम से रिलेटेड बातें करने के बाद अनामिका ने जूही को वहां से भेज दिया। उसके बाद वो अपने काम में पूरी तरह व्यस्त हो गई। आज उसे काफी सारे काम निपटाने थे, साथ ही कंपनी के कुछ नए प्रोजेक्ट की फाइल भी स्टडी करनी थी। दोपहर में जब लंच ब्रेक हुआ तो जूही उसे लंच के लिए बुलाने आई। अनामिका भी फौरन अपना लंच बॉक्स लेकर उसके साथ लंच के लिए चली गई। कुछ देर बाद वे दोनों एक पर्सनल रूम में थीं, जिसे खासकर कंपनी के हाई लेवल एम्प्लॉयज के लिए ही बनाया गया था, जहां कंपनी के सभी प्रतिष्ठित कर्मचारी एक साथ बैठकर लंच करते थे। वहां पहुंचकर अनामिका ने देखा वहां का माहौल काफी टेंशन भरा लग रहा है। लोगों के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है और वे आपस में कुछ अजीब अजीब सी गॉसिप कर रहे हैं। अनामिका अब लंच करती हुई ध्यान से उन लोगों की बातें सुनने लगी। वे सब डेविल पार्क के बारे में चर्चा कर रहे थे, साथ ही प्रशासन की लापरवाही को लेकर भी जमकर अपना खुन्नस निकाल रहे थे। लंच के बाद वे सब अपने अपने केबिन में चले गए। अनामिका भी अपनी केबिन में आ गई, लेकिन अब उसका मन काम में नहीं लग पा रहा था क्योंकि बार बार उसके दिमाग में डेविल पार्क ही घूम रहा था। अब उसने जूही को केबिन में बुला लिया ताकि वो इस सिलसिले में उससे कुछ बातें कर सके। जूही भी उसके बुलाने पर फौरन केबिन में आ गई और उसके आते ही अनामिका ने सीधे सवाल किया, जूही मुझे डेविल पार्क के बारे में सब कुछ जानना है। जूही तो अनामिका के मुंह से डेविल पार्क का नाम सुनकर एकदम घबरा गई, यहाँ तक कि उसके रोंगटे भी खड़े हो गए थे। अनामिका, मैं जब से यहाँ आई हूँ तब से बस डेविल पार्क के बारे में ही सुन रही हूँ। शुरुआत में तो मैंने इसे अफवाहें समझकर इग्नोर कर दिया था, लेकिन अब मुझे डेविल पार्क एक मिस्ट्री लगने लगी है। जूही मैडम, डेविल पार्क की मिस्ट्री तो आज तक कोई नहीं सुलझा पाया है। मैंने सुना है जितनों ने भी आज तक ये मिस्ट्री सुझाने की कोशिश की है उन्होंने अपनी जान गंवाई है। अभी रिसेंटली ही एक विभा नाम की न्यूज रिपोर्टर की जान गई है, वो भी वहां मिस्ट्री सुझाने के मकसद से ही गई थी। बेचारी उम्र ही क्या थी उसकी। अनामिका, कोई हिस्ट्री पता है तुम्हें? जूही, मुझे सिर्फ इतना ही पता है कि डेविल पार्क को बनवाने वाले शख्स की जान भी डेविल पार्क में ही गई थी और उसके मरने के बाद पार्क को भी बंद कर दिया गया था। अनामिका हैरानी से, कैसे मरे थे वो? जूही, वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन कहते हैं उनके मरने के बाद से ही वहां मौतों का सिलसिला शुरू हुआ था। कुछ देर बाद जूही वहां से चली गई थी और केबिन में सिर्फ अनामिका ही रह गई थी। अब वो डेविल पार्क को देखने के लिए इतनी ज्यादा बेताब हो गई थी कि वो अभी के अभी वहां जाना चाहती थी। अनामिका ने अब अपने लैपटॉप पर ब्राउजर ओपन किया और फटाफट डेविल पार्क की हिस्ट्री सर्च करने लगी। कुछ देर बाद स्क्रीन पर कई सारे वेबसाइट्स शो हो रहे थे। अनामिका ने उनमें से एक वेबसाइट पर टैप किया और उसमें लिखे इन्फॉर्मेशन को ध्यान से पढ़ने लगी। इन्फॉर्मेशन के हिसाब से डेविल पार्क का रियल नाम रोजमेरी पार्क है, जिसे रोमियो रॉबिन्सन नाम के एक व्यक्ति ने बनवाया था। इस पार्क का निर्माण कार्य 1920 में शुरू किया गया था और लगातार थ्री सालों तक काम चलता रहा। 1923 में पार्क बनकर तैयार हो चुका था, लेकिन पार्क के ऑनर को उसमें कुछ सुधार करवाना था, इसलिए उसने पार्क का शुभारंभ नहीं करवाया था। लेकिन इसी बीच रोमियो रॉबिन्सन की रहस्यमयी तरीके से उसी पार्क में मौत हो गई और उसकी मौत के बाद पार्क को भी किसी अज्ञात कारण से हमेशा के लिए बंद कर दिया गया था। अनामिका ने कई सारे वेबसाइट्स छान मारे और हर जगह से उसे रोजमेरी पार्क डेविल पार्क के बारे में सिर्फ इतनी ही इन्फॉर्मेशन हाथ लगी। अनामिका ने अब सिस्टम शटडाउन कर दिया। उसके बाद वो अपनी जगह से उठकर अपने केबिन के विंडो के पास चली गई और बाहर ऊंची ऊंची इमारतों को देखती हुई बोली, रोमियो रॉबिन्सन। ये बोलते हुए अनामिका की आंखें एकदम गहरी हो गई थी। साथ ही डेविल पार्क में भी अजीब सी हलचल होने लगी थी।
डेविल पार्क की हिस्ट्री जानने के बाद अनामिका की उत्सुकता और ज्यादा बढ़ गई थी। अब वो पहले से भी ज्यादा उसके बारे में सोच रही थी, खासकर डेविल पार्क के मालिक रोमियो रॉबिन्सन की रहस्यमयी मौत ने उसे उलझाकर रख दिया था। हालांकि इस घटना को बीते अब दशकों हो चुके हैं, लेकिन पता नहीं क्यों अनामिका का मन इस घटना की सच्चाई जानने के लिए बेताब सा हो गया है। जब से उसने रोमियो रॉबिन्सन के बारे में पढ़ा है तब से वो यही सोचे जा रही है कि आखिर उसकी मौत कैसे हुई होगी, क्या किसी ने उसकी हत्या की थी और अगर उसे किसी ने मारा होगा तो क्यों, और क्या ऐसा हो सकता है कि उसकी मौत का संबंध आज की होने वाली मौतों से हो। कहीं ऐसा तो नहीं कि जिसने पार्क के मालिक की हत्या की थी वही उन लड़कियों का भी हत्यारा है जिन्होंने आज तक उस पार्क में अपनी जानें गंवाए है। पर ये कैसे संभव है? अब तो उस घटना को दशकों बीत चुकी है और अब तो वो हत्यारा मर भी गया होगा। पर ऐसा भी तो हो सकता है कि वहाँ सचमुच भूत हो। नहीं नहीं, भूत वूत कुछ नहीं होता, ये सब मन का भ्रम है, ये सब कोरी अफवाहें हैं, सच्चाई तो कुछ और है और उस सच्चाई का पता मैं लगाकर ही रहूंगी। अनामिका यही सब सोच रही थी कि अचानक किसी ने उसके केबिन पर नॉक किया। अनामिका ने अब अपनी सोच से बाहर आकर तत्काल बाहर खड़े शख्स को अंदर आने की परमिशन दे दी। परमिशन मिलते ही एक आदमी अंदर आया जिसने अपने हाथों में कई सारे डॉक्यूमेंट्स रखे हुए थे। उस आदमी ने उन डॉक्यूमेंट्स को टेबल पर रखते हुए कहा, मैडम लीगल प्रोसीजर कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन आप एक बार इन डॉक्यूमेंट्स को एग्जामिन कर लीजिए। Anamika okay let me check. अपनी बात कहने के बाद वो आदमी वहां से जाने लगा, लेकिन कुछ कदम चलते ही वो पीछे पलटा और अनामिका से दोबारा मुखातिब होते हुए बोला, मैडम विराट सर ने आपको रिपोर्ट करने कहा है। विराट का नाम सुनकर अनामिका का मुंह बन गया। वो अच्छे से समझ रही थी रिपोर्ट करने से उसका क्या अभिप्राय है, लेकिन उसने फौरन अपने मन के ख्याल झटक दिए और काम पर फोकस करते हुए ड्रॉ से एक फाइल निकाल ली। उसके बाद वो उसे लेकर विराट सर के केबिन की तरफ चली गई। कुछ ही देर में उसने केबिन पर नॉक किया और परमिशन मिलते ही केबिन के अंदर चली गई। अंदर आते ही उसने देखा एक हैंडसम सा लड़का अपनी चेयर पर बैठा तल्लीनता से अपने काम कर रहा है। जब उस लड़के ने लैपटॉप की स्क्रीन से अपनी नजरें हटाकर सामने अनामिका को देखा तो उसके चेहरे का सीरियस एक्सप्रेशन एक पल में नॉर्मल हो गया और वो अपने होठों पर एक बड़ी सी मुस्कुराहट लाते हुए बोला, अनु मैंने कितनी बार कहा है तुम्हें नॉक करने की जरूरत नहीं है, तुम जब चाहो तब मेरी केबिन में आ सकती हो। अनामिका ने उसकी बातों को इग्नोर करते हुए कहा, सर मैंने सभी फाइल स्टडी कर ली है और मेरे पास कुछ यूनिक आइडियाज भी हैं। ये कहते हुए अनामिका ने अपने साथ लाए उस फाइल को विराट की तरफ बढ़ा दिया। विराट ने वो फाइल ले लिया और गौर से उसे पढ़ने लगा। कुछ देर बाद जब उसने वो फाइल पूरी पढ़ ली तो वो अप्रिशिएट करते हुए बोला, your ideas are really mind blowing Anu, बिल्कुल तुम्हारी तरह। विराट के लास्ट वर्ड सुनकर अनामिका को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसने अब विराट से मुखातिब होते हुए कहा, क्या अब मैं जा सकती हूँ सर? विराट ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे नहीं लगता तुम अपने केबिन में जाकर कुछ खास काम कर पाओगी क्योंकि ऑफिस टाइम खत्म होने में अब सिर्फ फिफ्टीन मिनट ही रह गए हैं। अनामिका ने अपनी आवाज को गंभीर बनाते हुए कहा, सर मेरे लिए फिफ्टीन मिनट बहुत कीमती हैं। अभी अनामिका की बात पूरी भी नहीं हुई थी कि विराट ने कहा, अनु मैंने तुम्हें यहाँ एक इम्पोर्टेंट बात बताने के लिए बुलाया है। अनामिका हैरानी से बोली, कैसा इम्पोर्टेंट बात? विराट, दरअसल हमारी कंपनी ने कल एक नया प्रोजेक्ट असाइन किया है। ये प्रोजेक्ट हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, इसलिए इस पर मैं पर्सनली काम करने वाला हूँ। अनामिका अब ध्यान से विराट की बातें सुनने लगी। विराट ने आगे कहा, मैं चाहता हूँ इस प्रोजेक्ट पर तुम मेरी पर्सनल असिस्टेंट बनो क्योंकि मुझे एक काबिल असिस्टेंट की जरूरत है। ये सुनते ही अनामिका के ऊपर बिजली सी गिर गई, लेकिन उसने खुद को शांत रखते हुए कहा, सर आपके पास तो आपकी पीए है, तो फिर आप मुझे क्यों पीए बनाना चाहते हैं? एंड मुझे लगता है आयशा मैम मुझसे बेहतर आपके कमांड्स समझ सकती हैं। विराट, आयशा लंबी छुट्टी पर है और मुझे इस वक्त तुमसे ज्यादा काबिल कोई भी नजर नहीं आ रहा है। अनामिका मुस्कुराती हुई, मुझसे ज्यादा काबिल यहाँ बहुत से लोग हैं, मैं तो आपको सजेस्ट करूंगी आप अमित सर को अपना असिस्टेंट बना लें। विराट कड़क आवाज में, मैंने डिसीजन ले लिया है, मेरी असिस्टेंट तुम ही बनोगी। अनामिका चिढ़ती हुई, पर सर मेरे ऊपर कितनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अभी कुछ नए प्रोजेक्ट पर भी काम शुरू करने हैं हमें। विराट मुस्कुराते हुए, तुम उसकी चिंता क्यों कर रही हो बॉस, मैं हूँ और मुझे अच्छे से पता है कौन सा काम कैसे करवाना है। अनामिका पर सर। विराट कड़े लहजे में, this is my order. Anamika उदासी से, ओके सर। विराट, कल ही तुम्हें टीम अपॉइंट करनी है क्योंकि किसी भी हाल में हमें एक हफ्ते में काम शुरू करना है। अनामिका उदासी से, ओके सर। विराट अब अपनी चेयर से उठकर अनामिका के पास आ गया और उसके चेहरे पर अपनी नजरें जमाते हुए बोला, अनु क्या तुम आज? इसके आगे विराट कुछ नहीं कह पाया क्योंकि अनामिका उसकी बात काटती हुई गंभीर स्वर में बोली, ओके सर, अब टाइम हो चुका है तो मुझे अब घर जाना है। इतना कहकर अनामिका वहां से जाने लगी। तभी विराट ने उसे रोकते हुए कहा, अनु ये कॉन्ट्रैक्ट तो साइन करो पहले। अनामिका ने विराट से कॉन्ट्रैक्ट पेपर ले ली और ध्यान से उसे पढ़ने लगी। तभी विराट उसके बेहद करीब आकर खड़ा हो गया और सरगोशी करता हुआ बोला, you are so beautiful Anu. Virat के इतने करीब होने से अनामिका घबरा गई। अब उसने फौरन कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन कर दिया और उसे विराट को थमाते हुए बोली, सर मैंने साइन कर दिया है। विराट ने एक डेविल स्माइल के साथ वो पेपर ले लिया, लेकिन अनामिका अब एक पल भी यहाँ नहीं रुकना चाहती थी।
इसलिए वो तेज तेज कदमों से केबिन से बाहर चली गई। उसके जाने के बाद विराट ने मुस्कुराते हुए सीरियस ट्यून में कहा, मेरी जान तुम चाहे कितनी भी कोशिश कर लो मुझसे दूर भागने की, लेकिन मैं तुम्हें खुद से दूर जाने ही नहीं दूंगा क्योंकि तुम मेरी हो। अपने केबिन में आते ही अनामिका ने वो फाइल टेबल पर पटक दिया जिसे वो अभी विराट के केबिन से लेकर आई थी। उसके बाद वो गुस्से भरी आवाज में बोली, मुझे तो समझ नहीं आता ये विराट खुद को समझता क्या है, इसने पहले भी मेरे मामलों में अपनी टांग अड़ाई थी और अब भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। तभी वहां जूही आ गई और अनामिका से मुखातिब होती हुई बोली, अनु मैं चलिए। जूही की आवाज सुनते ही अनामिका ने खुद को नॉर्मल करते हुए कहा, हाँ बस एक मिनट मैं ये फाइल रख दूं। अनामिका ने अब उस फाइल को बंद किया जो उसके पटकने की वजह से खुल गई थी। उसके बाद उसे ड्रॉ में डालकर लॉक कर दिया। फिर अपने सामान लेकर वो जूही के साथ केबिन से बाहर निकल गई। बाहर आते ही जूही ने कहा, अनु मैम ये फाइल कौन सी थी? अनामिका उदासी से, ये एक नए प्रोजेक्ट की फाइल है जिसमें मुझे विराट के साथ काम करना है, I mean Virat sir के साथ काम करना है। जूही हैरानी से, ओह my God seriously? Anamika, इसमें कोई हैरानी की बात नहीं है, आयशा मैम अभी छुट्टी पर हैं, इसलिए विराट सर ने कुछ वक्त के लिए मुझे अपना पीए अपॉइंट किया है। जूही ने बीच में ही कहा, अनु मैम उस फाइल में हमारी कंपनी के साथ रॉबिन्सन इंडस्ट्रीज का भी लोगो लगा हुआ है क्या? इसका मतलब हमारी कंपनी ने रॉबिन्सन्स के साथ प्रोजेक्ट असाइन किया है। अनामिका हैरानी से, वॉट, मैंने तो देखा ही नहीं। जूही मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती, वो पक्का रॉबिन्सन इंडस्ट्रीज का ही लोगो था। जूही के मुंह से बार बार रॉबिन्सन वर्ड सुनकर अनामिका का ध्यान फिर से रोमियो रॉबिन्सन और डेविल पार्क पर चला गया। अब उसने जूही की बात काटते हुए कहा, जूही मुझे एक बात तो बताओ, क्या तुमने डेविल पार्क देखा है? अचानक डेविल पार्क का नाम सुनकर जूही चुप हो गई और अनामिका की ओर घबराती हुई देखने लगी। अनामिका ने फिर कहा, बोलो क्या तुमने कभी देखा है डेविल पार्क? जूही घबराती हुई, नहीं मैडम मैंने कभी डेविल पार्क नहीं देखा और मुझे कभी देखना भी नहीं है। अनामिका हैरानी से, पर क्यों? जूही आपको तो पता ही है डेविल पार्क हम लड़कियों के लिए मौत का दरवाजा है, तो फिर हम जानबूझकर मौत के मुंह में क्यों जाएं? अनामिका, क्या तुम्हें कभी जानने की क्यूरियोसिटी नहीं होती कि उस पार्क में जाने के बाद कोई लड़की जिंदा क्यों नहीं आती? जूही क्यूरियोसिटी बहुत होती है लेकिन जान भी बहुत प्यारी है, इसलिए मैं कभी सपने में भी डेविल पार्क जाने के बारे में नहीं सोचती। ये कहते कहते जूही एकदम चुप हो गई और अनामिका की ओर देखती हुई बोली, कहीं ऐसा तो नहीं कि आप उस डेविल पार्क में जाने के बारे में सोच रही हैं? ये सुनकर अनामिका ने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन उसके होठों पर एक मुस्कुराहट आ गई थी।
जूही उसकी मुस्कुराहट का मतलब समझ गई, इसका मतलब था अनामिका वहां जाना चाहती है। जूही अब डरती हुई बोली, देखो अनु, मैं तुम्हारी दोस्त भी हूँ और मैं नहीं चाहती तुम्हारे साथ कुछ बुरा हो, इसलिए तुम मेरी बात मानो और वहां जाने का ख्याल त्याग दो। अनामिका, मैं बस एक बार देखना चाहती हूँ। जूही, तुम अपने बारे में ना सही अपने मासूम बच्चे के बारे में सोचो, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो उसका क्या होगा। अनामिका ने कहा, ठीक है, तुम कहती हो तो मैं नहीं जाऊंगी वहाँ। जूही मुस्कुराती हुई, तुम्हें ब्लैकमेल करने का सिर्फ एक ही तरीका है, वो है अपना नन्हा शैतान ध्रुव। मैंने तो फुल प्लान बना लिया है, किसी दिन मैं उसे किडनैप करके तुमसे ढेर सारे पैसे ऐंठूंगी। अनामिका हंसती हुई, जरा संभल कर रहना उससे, कहीं ऐसा ना हो उसे किडनैप करने के चक्कर में तुम खुद उससे किडनैप हो जा। जूही हंसती हुई, मैं अपने साथ टेन बॉडीगार्ड्स लेकर आऊंगी उस अकेले शैतान से भिड़ने। वे दोनों बातें करते हुए अब ऑफिस बिल्डिंग से बाहर आ गई। अनामिका ने देखा कैब वाला पहले ही उसका इंतजार रहा है। उसमें अब जूही को बाय कहा और जाकर कैब में बैठ गई। लगभग आधे घंटे बाद वो अपनी कॉलोनी पहुंच गई थी और कैब से उतरकर जल्दी जल्दी अपने घर की ओर बढ़ रही थी। उसे अब अपने आंखों के तारे कलेजे के टुकड़े ध्रुव को देखना था। पूरे दिन वो अपने बच्चे से दूर थी, इसलिए अब वो उसे अपनी नजरों के सामने देखने के लिए बेताब थी। कुछ ही देर में वो अपने घर के सामने थी। उसने देखा उसका छोटा सा बेटा पहले से ही गेट के पास खड़ा होकर उसका इंतजार कर रहा है। ध्रुव ने जैसे ही अपनी माँ को देखा वो दौड़ता हुआ जाकर उससे लिपट गया। अनामिका ने भी उसे अपनी बाहों में भर लिया और अपने अंदर राहत महसूस करने लगी। ध्रुव ने अब अपनी माँ के फोरहेड पर किस किया और लाड़ करते हुए बोला, मम्मा I miss you. Anamika प्यार से, आई मिस you to मेरा बच्चा। अब दोनों माँ बेटा एक दूसरे का हाथ थामकर घर के अंदर जाने लगे। तभी अनामिका ने कहा, ध्रुव कैब वाले भैया हमारा वेट कर रहे हैं। ध्रुव हैरानी से, क्या हम कहीं जा रहे हैं मॉम? अनामिका वॉशरूम की ओर जाती हुई बोली, हाँ चलो अब जल्दी तैयार हो जाओ। ध्रुव मुंह बनाकर, मम्मा प्लीज मुझे शॉपिंग पर नहीं जाना है यार आपके साथ। अनामिका, हम शॉपिंग पर नहीं जा रहे हैं बाबा। ध्रुव फिर अनामिका सैर पर जा रहे हैं। ये सुनते ही ध्रुव एक्साइटेड हो गया और 500 की स्पीड से वार्डरोब की ओर बढ़ गया। अनामिका जब वॉशरूम से बाहर आई तो ध्रुव को देखकर हैरान हो गई क्योंकि वो तैयार होकर बैठा था। अनामिका उसे देखकर मुस्कुरा उठी और खुद भी अपने लिए एक सुंदर सा ड्रेस निकाल लिया। शुरू में तो वो जीन्स पहनने वाली थी, लेकिन फिर उसने अपना मन बदल लिया और एक लाइट पिंक कलर का फ्रॉक निकाल लिया। कानों में ड्रेस से ही मैचिंग छोटे छोटे इयरिंग कैरी किया और अपनों होठों पर चेरी ब्लॉसम लिपस्टिक लगाया। चेहरे पर कोई मेकअप नहीं था और न ही उसने अपनी आंखों में काजल लगाया था।
बालों को अभी वो सेट कर ही रही थी कि ध्रुव उसके पास आया और उसके बालों में एक वाइट हेयर बेल्ट फंसाते हुए बोला, अब मेरी मम्मा लग रही है ब्यूटी क्वीन। अनामिका मुस्कुरा उठी और ध्रुव को एक जादू की झप्पी देते हुए कहा, और मेरा बेटा क्यूट लग रहा है। ध्रुव मुंह बनाता हुआ बोला, मम्मा मैं क्यूट नहीं हैंडसम हूँ। अनामिका हंसती हुई, ओके ओके बाबा, you are handsome boy. Dhruv ने अब अपना ब्लैक गॉगल पहनते हुए कहा, मेरे स्कूल की लड़कियां यूं ही नहीं मारती मुझ पर। ये सुनकर अनामिका बड़ी बड़ी आंखों से ध्रुव को देखने लगी। उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये लड़का अभी सिर्फ फोर साल का ही है। ध्रुव बनाकर, ओफो अनु तुम मुझे ऐसे क्यों देख रही हो, जल्दी रेडी हो जाओ, कैब वाले अंकल हम दोनों के आने का बेसब्री से वेट कर रहे हैं। अनामिका ने अब अपने सामने के बालों को हल्का कल किया और कंधे तक आते अपने सिल्की शाइनी बालों को खुला छोड़ दिया। उसके बाद वे दोनों घर को लॉक करके पार्क के लिए रवाना हो गए। कैब में बैठते ही ड्राइवर ने पूछा, कहाँ चलना है मैडम? अनामिका ने एक्साइटमेंट के साथ कहा, डेविल पार्क चलो। जैसे ही अनामिका ने डेविल पार्क का नाम लिया, डर के मारे कैब ड्राइवर के रोंगटे खड़े हो गए। हालांकि डेविल पार्क सिर्फ औरतों के लिए ही मौत का खान है, लेकिन मर्द भी वहां जाने से खौफ खाते हैं। ड्राइवर ने अब घबराते हुए फिर से पूछा, माँ मैडम मैंने शायद कुछ गलत सुन लिया है, आप फिर से बताएं कहाँ चलना है। अनामिका ने बड़े आराम से कहा, हमें डेविल पार्क जाना है भैया। दोबारा डेविल पार्क का नाम सुनकर ड्राइवर के होश ही उड़ गए। अब वो फटी फटी आंखों से पीछे पलटकर अनामिका को देखने लगा। जब काफी टाइम तक भी ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट नहीं किया तो अनामिका ने विंडो की ओर से अपनी नजरें हटाकर सामने ड्राइवर की तरफ देखा और हैरान हो गई, क्योंकि वो ड्राइवर बड़ी बड़ी आंखों से अनामिका को ही देख रहा था। अनामिका ने अब हैरानी से कहा, भैया क्या हुआ, आपने अब तक गाड़ी क्यों स्टार्ट नहीं किया, क्या गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आ गई है? ड्राइवर ने कहा, मैडम आप सचमुच डेविल पार्क जाना चाहती हैं? अनामिका, हाँ भैया डेविल पार्क ही जाना है हमें। कुछ देर की खामोशी के बाद ड्राइवर ने कहा, आप इस शहर में नई नई हैं शायद इसलिए आपको डेविल पार्क के बारे में नहीं पता है मैडम। ये पार्क कोई आम पार्क नहीं है बल्कि एक खूनी पार्क है और यहाँ औरतों का जाना प्रतिबंधित है क्योंकि यहाँ जाने वाली औरतें कभी जिंदा वापस नहीं आती। अभी ड्राइवर की बात पूरी भी नहीं हुई थी कि ध्रुव चिल्ला पड़ा, what nonsense. अनामिका ने कहा, मुझे इन अफवाहों पर जरा भी विश्वास नहीं है। ड्राइवर पर मैडम। अनामिका चिढ़ते हुए, भैया शाम हो चुकी है और कुछ ही देर में अंधेरा भी हो जाएगा, इसलिए आप हमें जल्दी डेविल पार्क लेकर चलिए। ड्राइवर, मुझे माफ कीजिए मैडम, मैं आपको डेविल पार्क नहीं ले जा सकता।
अनामिका, मैं आपको डबल किराया दूंगी, अब चलिए भैया, शाम ढलने वाली है। ड्राइवर, चाहे आप मुझे कितने भी पैसे दे दीजिए, लेकिन मैं आपको डेविल पार्क नहीं ले जाऊंगा। अनामिका परेशान होकर, पर क्यों आप हमें वहां क्यों लेकर नहीं जाना चाहते? ड्राइवर, क्योंकि मुझसे ये पाप नहीं हो पाएगा मैडम, मैं किसी को मौत के मुंह में नहीं धकेल पाऊंगा। ये सुनने के बाद अनामिका की धड़कनें एकाएक बढ़ गई। उसे इस वक्त ऐसा फील होने लगा जैसे उसका कुछ छूटने वाला है। तभी ध्रुव ने क्यूरियोसिटी से पूछा, अंकल क्या डेविल पार्क में कार्निवोरस एनिमल्स रहते हैं? ड्राइवर, बेटा वहाँ जानवर नहीं भूत रहता है। इतना सुनना था कि अनामिका भड़कती हुई बोली, आप ये झूठी मनगढ़ंत कहानी बताकर बच्चे के मन में गलत बातें मत डालिए, मैं नहीं चाहती मेरे बच्चे पर कोई गलत इफेक्ट पड़े। ड्राइवर, देखिए मैडम, जो सच्चाई है मैं तो वही बता रहा हूँ और आपको भी यकीन करना ही पड़ेगा, वहाँ बुरी आत्मा का वास है। ध्रुव ने हंसते हुए कहा, अंकल मुझे लगता है आप हॉरर फिल्में बहुत देखते हैं। ड्राइवर ने गंभीर लहजे में कहा, मैडम आप मेरी सलाह माने, उस खूनी पार्क में जाने का ख्याल छोड़ दें। अनामिका ने अब गुस्से से कहा, आप मुझे वहां लेकर नहीं जाएंगे तो मैं किसी दूसरे कैब वाले को बुला लूंगी, लेकिन डेविल पार्क तो मैं जाकर ही रहूंगी। इतना कहकर अनामिका कैब से बाहर निकल गई। उसके पीछे ध्रुव भी बाहर निकल गया, लेकिन वो ड्राइवर अब एकदम सुनना पड़ चुका था, क्योंकि उसने अभी अभी अनामिका की आंखों में एक अजीब सा जुनून देखा था और पता नहीं क्यों उसे अब अंदर से ऐसा फील होने लगा जैसे वो कोई बहुत बड़ा अपराध कर रहा है, जैसे कि वो अनामिका के साथ कुछ गलत कर रहा है। अब वो ड्राइवर फौरन गाड़ी से बाहर निकला और तेजी से अनामिका के पास जाकर बोला, मैडम चलिए मैं आप दोनों को डेविल पार्क छोड़ देता हूँ। इतना सुनना था कि ध्रुव फुर्ती से जाकर कैब में बैठ गया। अनामिका के चेहरे पर भी अब चमक आ गई थी। कुछ ही देर में गाड़ी बेंगलुरु की सड़क पर अपनी स्पीड से दौड़ रही थी और अनामिका की धड़कनें उससे भी ज्यादा स्पीड से धड़क रही थी। हालांकि अनामिका को खुद पर भी हैरानी हो रही थी कि वो डेविल पार्क जाने के लिए इतना बेताब क्यों है। लगभग वन घंटे बाद गाड़ी शहर से बाहर आ गई थी। अब हाईवे पर ट्रैफिक ज्यादा नहीं थी, इसलिए ड्राइवर ने गाड़ी की स्पीड भी बढ़ा दी थी। कुछ ही देर में वे शहर से 20 किलोमीटर दूर आ चुके थे। अनामिका ने देखा जैसे जैसे वे आगे बढ़ते जा रहे हैं आबादी वाला इलाका भी घटता जा रहा है। हाईवे के दोनों ओर उसे अब पेड़ों की सघनता नजर आ रही थी। इसका मतलब अब जंगल स्टार्ट हो चुका है। ध्रुव ने देखा अब सूरज ढलने ही वाला है, इसलिए वो परेशान होता हुआ बोला, और कितना दूर है मम्मा? अनामिका ने कहा, हम बस पहुंचने ही वाले हैं बेटा। अनामिका के ये बोलते ही ड्राइवर ने गाड़ी को हाईवे से टर्न ले लिया और एक सुनसान सी सड़क की ओर मोड़ दिया। तभी अचानक ध्रुव की नजर हाईवे के किनारे लगे एक साइन बोर्ड पर पड़ी जिसमें डेंजर लिखा हुआ था। साथ ही बड़े अक्षरों में डेविल पार्क का नाम भी लिखा हुआ था। अब ध्रुव खुशी से चिल्ला पड़ा, मॉम लुक एट that. उस बोर्ड पर डेविल पार्क लिखा हुआ है। ये सुनकर अनामिका के होठों पर एक प्यारी सी मुस्कान खिल गई और वो तत्परता के साथ विंडो से बाहर झांक कर देखने लगी। ड्राइवर ने अब गाड़ी की गति धीमी कर दी थी क्योंकि सड़क काफी पुरानी हो जाने के कारण जगह जगह से उखड़ गई थी और कहीं कहीं पर गड्ढे भी बन गए थे। एक समय पर यह सड़क दो बड़े हाईवे को जोड़ने वाली मुख्य सड़क हुआ करती थी, लेकिन अब इस सड़क को बंद कर दिया गया था, पर अभी भी कई लोग इस सड़क से आवागमन करते ही हैं क्योंकि यह एक शॉर्टकट रास्ता है। अनामिका और ध्रुव की नज़र तो अब विंडो से बाहर ही जम गई थी क्योंकि वे दोनों बाहर के सुंदर नज़ारे देख देखकर मुग्ध हो गए थे। बाहर अब पेड़ जंगल पहले से ज्यादा घने और ऊंचे नजर आ रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे इंसानों ने इस एरिया के जंगल पर अपनी कृपा बनाए रखा है, तभी तो उन्होंने अभी तक यहाँ के पेड़ों का सफाया नहीं किया है। सड़क के दोनों ओर स्ट्रीट लाइट पोल नजर आ रहे थे, जिनकी बनावट देखकर ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं नहीं था कि ये सालों पुराने लाइट पोल्स हैं और शायद अब ये बंद पड़े हुए हैं। अब शाम के सिक्स फिफ्टीन मिनट हो गए थे। सूरज भी अब आसमान में कहीं छुप गया था। साथ ही वातावरण में हल्का हल्का अंधेरा छाने लगा था और इसी के साथ अनामिका और ध्रुव की एक्साइटमेंट भी बढ़ती जा रही थी, लेकिन ड्राइवर का अब डर के मारे बुरा हाल होने लगा था। अब वो तहे दिल से पछता रहा था कि वो उन लोगों को यहाँ क्यों लेकर आया। लगभग फाइव मिनट बाद ड्राइवर ने गाड़ी रोक दी। गाड़ी रुकते ही ध्रुव दरवाजा खोलकर झट से बाहर निकल गया। उसके बाद अनामिका ने भी अपने साइड का दरवाजा खोला और एक्साइटमेंट के साथ अपने पैर जमीन पर रखे। तभी अचानक वहां की हवाओं ने अपना रुख बदल लिया। साथ ही अनामिका की धड़कनें भी बेतहाशा धड़कने लगी। अब वो अपने चारों ओर हैरान परेशान सी देखने लगी क्योंकि उसे अंदर ही अंदर ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो इस जगह पर पहले भी कभी आई है, लेकिन सच तो ये है कि वो जिंदगी में पहली बार यहाँ आई थी। तभी ड्राइवर ने अनामिका से घबराते हुए कहा, मैडम यहाँ का माहौल कुछ ठीक नहीं लग रहा है मुझे। ड्राइवर की बात सुनकर अनामिका ने मुस्कुराते हुए कहा, भैया हम शहर में रहते हैं और हमें वहाँ के एनवायरनमेंट की आदत हो गई है, शायद इसलिए आप यहाँ के प्राकृतिक माहौल में कंफर्टेबल फील नहीं कर पा रहे हैं, पर आप एक बार महसूस करके तो देखिए, इन हवाओं में एक अजब सा सुकून घुला हुआ है। ड्राइवर घबराते हुए, अभी भी मौका है, आप अपनी जान बचा सकती हैं, आप गाड़ी में बैठ जाइए मैडम, हम यहाँ से वापस चले जाएंगे। अनामिका ड्राइवर की ओर बढ़ती हुई बोली, मैं ऐसे कैसे वापस जा सकती हूँ, मैं अभी अंदर भी नहीं गई हूँ, मैंने अभी देखा भी नहीं है पार्क और आप कह रहे हैं मैं बाहर से ही लौट जाऊं। अनामिका की बेताबी देखकर ड्राइवर बहुत हैरान था, उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो अब क्या बोले। तभी अनामिका ने उसे पैसे देते हुए कहा, भैया अगर आप जाना चाहते हैं तो चले जाइए, हाईवे यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है, जाने के टाइम पर हमें कोई ना कोई गाड़ी मिल ही जाएगी। पैसे थमाकर अनामिका वहां से चली गई, लेकिन वो ड्राइवर मूर्तिवत अपने स्थान में ही खड़ा रहकर उन दोनों माँ बेटा को जाते हुए देखता रहा। हालांकि वो उन दोनों को रोकना चाहता था, लेकिन उसके जुबान से अब एक शब्द भी नहीं निकल पा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसके मुंह को बंद कर दिया है। लाइट पोल्स और कंक्रीट की कुछ संरचनाओं का पीछा करते हुए अनामिका और ध्रुव सड़क से कुछ अंदर आ गए। तभी उन्हें एक बड़ा सा गेट नजर आया। वे समझ गए ये पार्क का एंट्री गेट है। अनामिका अब अपने फोर वर्षीय बेटे ध्रुव का हौंत थामकर धीरे धीरे उस गेट की ओर बढ़ने लगी। उसे अब भी उस कैब ड्राइवर की बेतुकी बातों पर रह रहकर हंसी आ रही थी। अब वो मन ही मन सोचने लगी, लोग कोरी कल्पनाओं पर ज्यादा और सच्चाई पर कम यकीन करते हैं, ना जाने क्यों जिसका अस्तित्व ही नहीं है लोग उससे डरते हैं। तभी ध्रुव ने कहा, मम्मा क्या ड्राइवर अंकल सच बोल रहे थे? क्या इस पार्क में सचमुच भूत है? अनामिका ने कहा, ये सब बेकार की बातें हैं क्योंकि इस दुनिया में भूत जैसा कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करता। दोनों बातें करते हुए अब गेट के करीब पहुंच गए। उन्होंने देखा गेट पर कोई ताला नहीं लगा है, बल्कि गेट तो पहले से ही खुला हुआ है, जबकि उन्हें बताया गया था गेट पर हमेशा एक बड़ा सा ताला लटका हुआ होता है। अब वे दोनों पार्क के प्रवेश द्वार के सामने जाकर खड़े हो गए और वहां की बनावट को गौर से देखने लगे। वाकई एंट्री गेट को काफी खूबसूरती से बनाया गया था। लोहे के बड़े से गेट पर यूनिक डिजाइन बने हुए थे। साथ ही गेट के ऊपर एक सीमेंटेड प्रवेश बोर्ड बनाया गया था जिसमें इस पार्क का नाम अंकित किया गया था। हालांकि इसे बनाए हुए अब 100 साल से भी ज्यादा हो चुके हैं, लेकिन इसकी चमक देखकर ऐसा लगता है जैसे इसे आज ही बनाया गया हो। उनकी नज़र अब गेट के ऊपर बने सीमेंटेड बोर्ड पर जम गई क्योंकि अचानक से वो चमकने लगा था और उस चमक में डेविल पार्क का रियल नाम साफ साफ नजर आ रहा था। अनामिका ने अब धीरे से वो नाम बुदबुदाया, रोजमेरी पार्क। ध्रुव ने भी एक्साइटेड होकर तेज आवाज में वो नाम पढ़ा, रोजमेरी पार्क। तभी ध्रुव की नजर गेट के अंदर गई और वो चिल्लाते हुए बोला, मॉम वो देखो अंदर एक खरगोश है। इतना कहकर ध्रुव दौड़ते हुए गेट के अंदर घुस गया। अनामिका ने अब घबराते हुए उसे आवाज दिया, ध्रुव बेटा रुको। अब अनामिका भी ध्रुव को आवाज लगाती हुई उसके पीछे गेट के अंदर घुस गई और उनके घुसते ही गेट अपने आप बंद हो गया और गेट में लॉक भी लग गया। कैब ड्राइवर ने जैसे ही गेट बंद होते हुए देखा वो डर के मारे अपनी जगह पर ही थरथराने लगा। वो बेचारा तो अपनी आखिरी कोशिश करने आया था ताकि एक मासूम लड़की की जिंदगी बचा सके, लेकिन ये नज़ारा देखने के बाद अब उसे पक्का यकीन हो गया था कि अब अनामिका नहीं बच पाएगी। वो पिछले एक महीने से इन दोनों माँ बेटे को जानता था, इसलिए उसे इन दोनों से हमदर्दी हो रही थी, पर अब वो कुछ नहीं कर सकता था सिवाय पछताने के। अब वो बिना एक पल गंवाए वहां से सड़क की ओर भागा और कुछ ही देर में अपनी गाड़ी स्टार्ट करके वहां से रवाना हो गया। तभी अचानक यहाँ की सभी स्ट्रीट लाइट जल उठी और ये जगह आज सालों बाद फिर से रोशन हुआ।
अब डेविल पार्क में सिर्फ अनामिका और ध्रुव ही थे और उनके साथ था वो। मम्मा वो देखो अंदर एक खरगोश है। ध्रुव की तेज आवाज सुनकर अनामिका ने ध्रुव की ओर देखा, लेकिन तब तक ध्रुव गेट के अंदर जा चुका था। अब अनामिका भी घबराती हुई उसके पीछे गेट के अंदर चली गई। हालांकि उसे अफवाहों और भूतों पर यकीन नहीं था, लेकिन माँ का दिल बात बात पर अपने बच्चे के लिए घबरा उठता है, इसलिए वो ध्रुव को अंदर भागते देख घबरा गई थी। उन दोनों के अंदर घुसते ही गेट अपने आप बंद हो गई और खुद ब खुद लॉक भी लग गया, लेकिन वे दोनों इस बात से अनजान पार्क के अंदर घुसते ही हैरान परेशान से चारों ओर देख रहे थे, क्योंकि पार्क के अंदर इस वक्त दिन के जैसा उजाला फैला हुआ था और वहां का नजारा इतना अलौकिक था कि ऐसा लग रहा था जैसे ये कोई और ही दुनिया है। तभी अनामिका के ऊपर एक हल्का गुलाबी रंग का फूल गिरा। अनामिका ने झट से वो फूल उठाया और गौर से उसे देखने लगी। वाकई वो फूल बेहद खूबसूरत था और उसमें से इतनी मनमोहक खुशबू आ रही थी कि एक पल के लिए अनामिका उस खुशबू में खोसी गई। तभी अनामिका ने देखा उसके ऊपर एक के बाद एक कई सारे फूल गिर रहे हैं। उसने अब अपनी नजरें उठाकर ऊपर देखा तो हैरान हो गई, क्योंकि वो इस वक्त इन फूलों के पेड़ के नीचे खड़ी थी और पेड़ में से उसके ऊपर फूलों की बारिश हो रही थी। अब अनामिका के होठों पर एक प्यारी सी मुस्कान खिल गई और वो अपना होंठ फैलाकर इन फूलों को अपने ऊपर महसूस करने लगी। तभी एक हल्का हवा का झोंका अनामिका के वजूद से होकर गुजर गया और अनामिका की धड़कनें एक बार फिर बहुत तेज धड़क उठी। इस बार धड़कनें इतनी तेज धड़की थी कि अनामिका ने अपना होंठ अपने सीने पर रख लिया था। ना जाने ये कैसा एहसास था, लेकिन अनामिका का दिल बेहद सुकून से भर उठा था। तभी करीब से ध्रुव की आवाज आई, मेरे लिए तो फूलों की बारिश नहीं हुई थी, आपके लिए इतना स्पेशल ट्रीटमेंट क्यों? ध्रुव के ये कहते ही अनामिका ने फिर से उस फूलों के पेड़ को देखा, लेकिन तभी ध्रुव ने उसका होंठ पकड़ते हुए कहा, अब यहाँ खड़ी खड़ी क्या कर रही हो अनु, आगे चलो, मुझे वो रैबिट ढूंढना है जो बिल्कुल मेरे जैसा हैंडसम दिख रहा था। ये सुनकर अनामिका को हंसी आ गई और वो हंसती हुई बोली, रैबिट क्यूट होते हैं, हैंडसम नहीं। ध्रुव ने कहा, बट मॉम क्यूट तो फीमेल रैबिट्स होती हैं, वो रैबिट तो मेरी तरह यंग चार्मिंग था। ये सुनकर अनामिका हैरानी से इस थ्री फुट फोर इंच के यंग आदमी को देखने लगी। ध्रुव ने फिर कहा, अगर वो चार्मिंग रैबिट मेरे साथ मेरे घर जाने के लिए मान जाएगा तो मैं उसे एक क्यूट सी गर्लफ्रेंड दिलवाऊंगा। अनामिका अब खिलखिलाकर हंस पड़ी और ध्रुव हैरानी से अपनी मॉम को ऐसे देखने लगा जैसे वो किसी एलियन को देख रहा है। अब उसने मुंह बनाकर कहा, मम्मा मैंने कोई जोक नहीं मारा यार। ये सुनकर अनामिका की खिलखिलाहट अब और ज्यादा बढ़ गई और उसके इस तरह खिलखिलाने से वातावरण में एक मीठी मनमोहक सी खुशबू घुलने लगी। पेड़ों से पीले, नारंगी, गुलाबी और हरे पत्ते पार्क की सड़कों पर धीमे धीमे गिरने लगे। साथ ही पेड़ों में खिले हुए गुलाबी, सफेद, बैंगनी रंग के तरह तरह के फूल जमीन पर गिरकर बर्फ की तरह बिछने लगे। यह नजारा इतना अद्भुत था कि कोई भी मंत्रमुग्ध हो जाए। ध्रुव तो ये नजारा देखकर खुशी के मारे चहक उठा, वाह मॉम, क्या ये हेवन है। तभी अनामिका ने देखा चारों ओर जमीन पर मौजूद छोटे छोटे पौधों पर खूबसूरत से भी ज्यादा खूबसूरत फूल खिलते जा रहे हैं और रंग बिरंगी तितलियां उन फूलों के ऊपर मंडरा रही हैं। साथ ही जगनुओं का झुंड ऊंचे घने पेड़ों के आसपास चक्कर काट रहे हैं और एक जादुई नजारा क्रिएट कर रहे हैं। अब अनामिका को लगने लगा जैसे वो किसी सपने में है, क्योंकि असल जिंदगी में ऐसे नज़ारे पॉसिबल नहीं है। वो अभी अपनी हैरानी में खोई हुई ही थी कि अचानक रंग बिरंगी तितलियां उसके आसपास मंडराने लगी और उसमें से एक नन्ही तितली अनामिका के होंठ पर आकार बैठ गई। पर जैसे ही अनामिका ने उस तितली को छुआ वो एकदम से ब्लू व्हाइट कलर में चमकने लगी और वहां से उड़कर एक दिशा में जाने लगी। अब अनामिका भी मंत्रमुग्ध सी उसका पीछा करते हुए उसी दिशा में जाने लगी। कुछ ही पलों में अनामिका एक झील के किनारे पहुंच गई थी जिसमें सफेद रंग के हजारों कमल के फूल खिले हुए थे। इन कमल के फूलों को देखकर अचानक अनामिका के जेहन में एक ख्याल कौंधा जैसे कि उसने कभी किसी से कहा था उसे हजारों सफेद कमल के फूलों वाला झील देखना है। अब अनामिका बेसख्ता मुस्कुरा उठी और अब उसके कदम अपने आप झील के किनारे एक पेड़ की तरफ चली गई। पेड़ के करीब पहुंचकर उसने देखा पेड़ के मोटे तने पर एक नाम खुदा हुआ है, रोज। वो अब उस नाम को छूकर देखने लगी और देखते ही देखते उसके आंखों के सामने एक फिल्म सा नजर आने लगा जिसमें एक लड़का बड़ी ही शिद्दत से एक पेड़ के तने पर कुछ लिख रहा था। उसका चेहरा वो नहीं देख नहीं पा रही थी, लेकिन पीछे से वो बेहद आकर्षक लग रहा था। उस लड़के के पास ही एक लड़की भी खड़ी थी जिसने घुटने तक आते एक सुंदर सा फ्रॉक पहन रखा था। उसके बाल कंधे तक थे और वो अपने होंठ में एक राउंड कैप पकड़ी हुई थी जिसमें रिबन लगा हुआ था। तभी उस लड़की ने पीछे पलटकर देखा, लेकिन इससे पहले कि वो उसका चेहरा देखती अचानक अनामिका के कानों में ध्रुव के चिल्लाने की आवाज आई और वो अपने इस विजन से बाहर आ गई। विजन से बाहर आते ही उसे अपने बच्चे का ख्याल आया जो इस वक्त उसके पास नहीं था। तभी उसे रिमाइंड हुआ अभी अभी उसने ध्रुव के चिल्लाने की आवाज सुनी थी। अनामिका अब घबरा उठी और बेतहाशा ध्रुव की तरफ भाग पड़ी। उसका दिल अब किसी अनहोनी के होने की आशंका से कांप उठी थी। वैसे भी इस पार्क में आने से पहले उसने यहाँ के बारे में कई किस्म की अजीब अजीब सी अफवाहें सुनी थी। कुछ ही पलों में अनामिका ध्रुव के पास पहुंच गई और उसे सही सलामत देखकर उसके दिल को सुकून मिला। उसने देखा ध्रुव ने एक सफेद रंग का खरगोश अपनी गोदी में उठा रखा है और बड़े प्यार से उसे सहला रहा है। लेकिन अनामिका ने घबराहट के मारे ध्रुव के हाथों से वो खरगोश छीनकर झाड़ियों की ओर छोड़ दिया और ध्रुव को अपने सीने से लगा लिया। ध्रुव तो अनामिका के इस रिएक्शन से एकदम शौक में था, उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि अचानक उसकी माँ को क्या हुआ। अनामिका ने अब घबराते हुए कहा, मेरा बेटा, मेरा बच्चा। ये सुनते ही ध्रुव भी अपनी माँ से लिपट गया और उसके बालों में हौंत फेरता हुआ बोला, मम्मा what's wrong with you, आप इतनी डरी हुई क्यों हैं? कुछ देर की खामोशी के बाद अनामिका बोली, तुम ठीक हो ना, तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी? ध्रुव ने हैरानी से जवाब दिया, नहीं मॉम। अनामिका ने अब गौर से ध्रुव को देखा, उसे सचमुच कहीं भी चोट नहीं लगी थी। अब वो उसके माथे को चूमती हुई बोली, तुमने तो मुझे डरा ही दिया था। ध्रुव अब उस झाड़ी की ओर देखने लगा जहां अभी अभी वो नन्हा खरगोश घुसा था। अनामिका ने कुछ सोचते हुए कहा, तुम चिल्लाए क्यों थे? ध्रुव मुंह बनाकर, वो इसलिए ताकि आप मेरे और रैबिट के पिक्चर्स क्लिक कर दे, बट अब तो वो कहीं चला गया। अनामिका ने अफसोस करते हुए कहा, सॉरी बेटा। ध्रुव ने कहा, इट्स ओके मॉम, एंड मुझे लगता है वो एक पालतू खरगोश है, तभी तो इजीली वो मेरे पास आ गया था। ये सुनकर अनामिका उस झाड़ी की ओर देखती हुई बोली, हो सकता है किसी ने अपना रैबिट इस पार्क में खो दिया हो। ये कहते कहते अनामिका अचानक रुक गई और अपने चारों ओर देखने लगी। ध्रुव अब आगे बढ़ता हुआ बोला, मॉम मुझे ये पार्क बहुत पसंद आया, यहाँ का नज़ारा बहुत अमेजिंग है। अनामिका ने ध्रुव की बात काटते हुए कहा, ध्रुव यहाँ पर जो बहुत सारे छोटे छोटे फ्लावर्स के पौधे थे वो सब कहाँ हैं और वे जुगनू और बटरफ्लाईज भी कहीं नजर नहीं आ रहे हैं। ध्रुव ने हैरानी से कहा, आप कौन से फ्लावर्स की बात कर रही हैं, यहाँ तो कोई फ्लावर का पौधा नहीं था और बटरफ्लाई तो अब तक मैंने एक भी नहीं देखा। ये सुनकर अनामिका की हैरानी की कोई सीमा नहीं रही। अब वो परेशान नजरों से अपने चारों ओर देखने लगी। यहाँ सचमुच कोई जुगनू कोई तितली नहीं थी, तो क्या वो सब उसका वहम था? अब वो अपने विचारों में खोई हुई ध्रुव के साथ आगे बढ़ने लगी। इस बार उसने ध्रुव का होंठ पकड़ रखा था और आसपास गौर से ऑब्जर्व करती हुई चल रही थी। कुछ ही देर में उन दोनों को एक वाटरफॉल की झलक दिखाई दी जो वहां से काफी दूर एक पहाड़ की ऊंचाई से गिर रही थी। झरने का पानी एकदम दूध जैसा लग रहा था और झरने के आसपास कई सारे पक्षी शोर करते हुए उड़ रहे थे। झरने के ऊपर नीला आसमान नजर आ रहा था जिसमें सफेद रंग के बादल बिल्कुल रुई के जैसे लग रहे थे। अनामिका ने देखा वाटरफॉल तक जाने के लिए एक रास्ता बनाया गया है। इस रास्ते के दोनों ओर हजारों खूबसूरत फूल खिले हुए हैं और उन फूलों के ऊपर रंग बिरंगी तितलियां मंडरा रही हैं। अनामिका को लगा उसे फिर से कोई वहम हो रहा है, इसलिए उसने ध्रुव से पूछा, ध्रुव क्या तुम्हें ये फूल नजर आ रहे हैं? ध्रुव ने उत्साहित होते हुए कहा, ऑफ कोर्स मॉम। ये सुनकर अनामिका को हैरानी हुई। उसने अब फिर से पूछा, और क्या बटरफ्लाईज दिख रही है तुम्हें? ध्रुव ने फिर से उत्साह के साथ कहा, यहाँ बहुत सारे बटरफ्लाईज हैं। अनामिका फिर से हैरान हुई और फिर से उसने ध्रुव से पूछा, तुम्हें सामने वो वाटरफॉल दिख रहा है और वो उड़ते हुए बर्ड्स? ध्रुव अपनी मम्मी के इन बेतुके सवालों से परेशान हो गया था, इसलिए वो अजीब सा मुंह बनाकर बोला, मॉम आपको हो क्या गया है? अनामिका को रियलाइज हुआ वो कुछ अजीब ही बर्ताव कर रही है। अब उसने हंसते हुए कहा, मैं तो तुम्हारा टेस्ट ले रही थी। ध्रुव ने हंसते हुए कहा, अब अगर मैं टेस्ट में पास हो गया हूँ तो हम आगे चले। अनामिका ने कुछ देर सोचा, उसके बाद कहा, हम वाटरफॉल देखने फिर किसी दिन चले जाएंगे, अभी हमें घर वापस जाना है, काफी टाइम हो गया हमें अब। ध्रुव ने मुंह बनाते हुए कहा, बट मॉम अभी तो कितना दिन है और अभी मेरा मन नहीं भरा। अनामिका ने मुस्कुराते हुए कहा, ध्रुव मैंने कहा ना हम फिर कभी आ जाएंगे। ध्रुव ने आभार मानते हुए कहा, अच्छा ठीक है चलो। अब वे दोनों वहां से वापस जाने लगे। उनके साथ साथ वे तितलियां भी उड़ने लगीं। जब ध्रुव ने अपने साथ उन तितलियों को उड़ते हुए देखा तो वो हैरान भी हुआ और खुश भी। उसने अब फौरन फोन का वीडियो कैमरा ऑन किया और इस अमेजिंग नज़ारे को रिकॉर्ड करने लगा। कुछ दूर चलते ही उन्हें फिर से वे बड़े बड़े फूलों वाले पेड़ मिले जिनसे इस वक्त फूल नीचे उनके रास्ते में गिरते जा रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे ये फूल उनके लिए ही जमीन पर बिछ रहे हैं। ध्रुव एक्साइटमेंट के मारे कुछ ज्यादा ही आगे चला गया था और अनामिका आसपास निगाहें दौड़ाती हुई धीरे धीरे चल रही थी। तभी अनामिका की नजर दूर उस पेड़ पर पड़ी जहां कुछ देर पहले वो गई थी। उसने देखा उस पेड़ के मोटे तने पर साफ साफ रोज लिखा हुआ है, लेकिन उसे वो सफेद कमल के फूलों वाला झील कहीं नहीं दिखा। अब अनामिका समझ गई ये सब उसकी इमेजिनेशन थी। दरअसल इतने वक्त तक उसने इस पार्क के बारे में कई अजीबों गरीब बातें सुन रखी थी, वही सब उसके दिमाग में बैठ गई थी और शायद उन्हीं बातों को उसके दिमाग ने इमेजिन कर लिया था। अनामिका और ध्रुव जैसे जैसे पार्क की गेट की ओर बढ़ रहे थे वैसे वैसे उन्होंने देखा पार्क में अंधेरा छाता जा रहा है, लेकिन इन्होंने इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, बल्कि वे बातें करते हुए अपने ही धुन में बढ़ते जा रहे थे। इस वक्त दोनों के होठों पर बड़ी सी मुस्कुराहट थी और चेहरे पर दुनिया जहान की रौनक छाई हुई थी। अनामिका और ध्रुव अब गेट के करीब पहुंच गए। उन्होंने देखा गेट अभी भी खुला हुआ है और गेट के बाहर अंधेरा पसरा हुआ है, यानी रात हो चुकी है। अब अनामिका और ध्रुव ने पीछे पलटकर देखा, उन्हें पार्क में भी अब अंधेरा दिख रहा था, यानी सचमुच रात हो चुकी है। पर अभी कुछ मिनट पहले ही तो यहाँ दिन के जैसा उजाला था और इतनी जल्दी रात भी हो गई। अनामिका को ये बात अजीब तो लग रही थी, लेकिन फिलहाल के लिए उसने इस बात को इग्नोर किया क्योंकि रात हो गई थी और उन्हें अब घर जाना था। ध्रुव अपनी अदातानुसार पहले ही गेट से बाहर निकल गया, पर जब अनामिका गेट से बाहर निकलने लगी तब उसे ऐसा लगा जैसे उसके पैर बहुत भारी हो गए हैं। उसे कुछ अजीब सा एहसास होने लगा, लेकिन फाइनली वो बाहर आ ही गई।
बाहर आते ही अनामिका ने मुस्कुराते हुए आखिरी बार पार्क को देखा, उसके बाद उसने वो गेट बंद कर दिया। शायद ये गेट अब कभी अपने आप नहीं खुलेगा और शायद अब यहाँ कभी किसी भी लड़की की जान नहीं जाएगी। कुछ देर बाद अनामिका और ध्रुव सड़क पर बातें करते हुए चल रहे थे। कैब ड्राइवर उन्हें छोड़कर जा चुका था, इसलिए वे दोनों अब हाईवे की ओर जा रहे थे ताकि वहां उन्हें कोई गाड़ी मिल जाए। वैसे भी ये हाईवे काफी बिजी है और यहाँ से हर ट्वेंटी मिनट में एक पैसेंजर बस गुजरती ही है। सड़क पर चलते हुए अनामिका की नज़र इन स्ट्रीट लाइट पोल्स पर थी जिसकी रोशनी से इस वक्त ये पूरा एरिया नहाया हुआ था। उसने तो सोचा था ये लाइट पोल्स बंद पड़े होंगे, लेकिन इसकी जगमगाहट तो आज के जमाने की लाइट सिस्टम पर भी भारी थी। इसका मतलब रोमियो रॉबिन्सन कितने एडवांस्ड विचारों वाला व्यक्ति रहा होगा जिसने उस जमाने में भी अत्याधुनिक तकनीक का प्रयोग किया। तभी ध्रुव ने हंसते हुए अपनी मॉम से कहा, मम्मा ड्राइवर अंकल ने तो कहा था पार्क में भूत रहता है, बट मुझे तो वहाँ एक हैंडसम रैबिट मिला था। अनामिका ने हंसते हुए कहा, कौन कहता है भूत होते हैं, मैं तो वहाँ से जिंदा वापस आ गई, अब मैं सबको बताऊंगी वहाँ कोई भूत नहीं है, सब मन का भ्रम है। उसके ये बोलते ही एक ठंडी हवा का झोंका उससे टकराया जिसमें उसके सिल्की शाइनी बाल लहरा गए। इस हवा में एक अलग ही तरह का मिठास था जिसे महसूस करके अनामिका बेशकता बोल पड़ी, उफ ये सुकून। तभी ध्रुव ने कहा, this is not fair mom, driver uncle को हमसे झूठ नहीं कहना चाहिए था, उन्होंने हमसे झूठ कहा था वहाँ प्यासी आत्मा रहती है। अनामिका ने कहा, उन्होंने झूठ नहीं कहा था बेटा, उन्होंने बस झूठी अफवाहों पर विश्वास किया था। अब हम उन्हें सच्चाई बताएंगे, पार्क में कोई प्यासी आत्मा नहीं है, बल्कि सब वहम है, हमारे मन का वहम। अनामिका के ये बोलते ही उसके कानों में एक फुसफुसाती हुई सी आवाज आई, मैं वहम नहीं हकीकत हूँ तुम्हारा, मेरी मौजूदगी तुमसे है और मैं वजूद हूँ तुम्हारा। सुबह चिड़ियों की चहचहाहट से अनामिका की नींद खुली। उठते ही उसने सबसे पहले समय देखा, अभी सुबह के सिर्फ फाइव ही बजे थे। लगभग फिफ्टीन मिनट बाद अनामिका अपनी ट्रैकसूट पहनकर रेडी थी और अब वो जॉगिंग के लिए जा रही थी। लेकिन जाने से पहले उसने एक बार अपने नन्हे शैतान को जी भर के देखा जो इस वक्त गहरी नींद में सोया हुआ था। सोते हुए उसके चेहरे पर सुकून फैला हुआ था और अनामिका यही तो चाहती थी, वो अपने बच्चे को एक अच्छी जिंदगी, एक सुकून की जिंदगी देना चाहती थी। कुछ देर बाद वो घर से बाहर निकल गई और जॉगिंग करती हुई कॉलोनी के सड़क पर चलने लगी। रास्ते में उसे कई लोग मिल रहे थे जो उसकी ही तरह जॉगिंग पर निकले हुए थे। उनमें से कुछ लोगों को अनामिका अब पहचानती थी और अनामिका को भी वे लोग पहचानते थे, इसलिए वे एक दूसरे को मॉर्निंग विश कर रहे थे। अब अनामिका जॉगिंग करती हुई काफी दूर आ गई थी और इस वक्त वो जिस एरिया थी वो एरिया थोड़ा सुनसान सा था, क्योंकि कॉलोनी के इस साइड के घरों पर अभी शिफ्ट नहीं कराया गया था। लेकिन अनामिका यहाँ हर रोज आती है और कुछ देर एक्सरसाइज करने के बाद वो वापस घर चली जाती है। पर आज अनामिका को यहाँ कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था क्योंकि उसे काफी देर से दो लोगों के चलने की आवाज सुनाई दे रही थी, जबकि वो तो यहाँ अकेली है। उसने कई बार पीछे पलटकर भी देखा और आसपास भी नजरें दौड़ाई, लेकिन उसे यहाँ कोई भी नजर नहीं आया। अनामिका अब सोच में पड़ गई। उसे लगने लगा कहीं उसके कानों में तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो गई है जिसकी वजह से उसे उसके ही फुटस्टेप डबल सुनाई दे रही है। पर अगर उसके कानों में प्रॉब्लम होती तो उसे सब कुछ डबल डबल सुनाई देता, सिर्फ फुटस्टेप ही क्यों। काफी देर सोचने के बाद अनामिका ने अपना ख्याल बदल दिया और एक्सरसाइज करने का मन बनाया। अब उसने खुद को थोड़ा रिलैक्स करने के लिए अपने हाथों और पैरों को स्ट्रेच किया। उसके बाद अपने बॉटल का कैप खोला ताकि एक दो घूंट पानी अपने गले में उतार सके, लेकिन जैसे ही उसने पानी पीने के लिए अपना मुंह खोला, एक ठंडी हवा का झोंका उसके वजूद से टकराया, जिसे महसूस करके अनामिका का रोम रोम पुलकित हो उठा। अनामिका ने अब उतावलेपन से इधर उधर देखा, पता नहीं क्यों उसे अपने करीब किसी के होने का एहसास हो रहा था, लेकिन उसे अपने आसपास कोई भी नजर नहीं आया। तो क्या तो क्या ये उसका वहम है? अनामिका के मुंह से अब एक लफ्ज बाहर निकला, उफ, ये हवा का झोंका, दिल का सुकून और मेरा वहम। तभी एक फुसफुसाती हुई सी आवाज अनामिका के कानों से टकराई, मैं वहम नहीं हकीकत हूँ तुम्हारा। ये सुनते ही अनामिका की धड़कनें एकाएक बढ़ गई और वो धड़कते दिल के साथ फिर से उधर देखने लगी, पर उसे फिर से कोई नहीं दिखा। अब अनामिका को लगने लगा उसके कान में सचमुच कोई प्रॉब्लम है, उसे अजीब अजीब सी चीजें सुनाई देने लगी है और अब उसे डॉक्टर से मिलना ही पड़ेगा। कुछ देर बाद अनामिका वहां से चली गई और उसके जाते ही वहां की हवाओं का रुख बदल गया। वातावरण में अब एक भीनी मनमोहक सी खुशबू फैल गई। ये खुशबू बिल्कुल उस गुलाबी फूल की खुशबू के जैसी थी जो डेविल पार्क में बारिश के जैसे अनामिका के ऊपर बरसी थी। अब अचानक वहां कुछ तितलियां मंडराने लगीं और उन तितलियों के बीच धीरे धीरे एक इंसानी आकृति उभरने लगी और कुछ ही पलों में वो आकृति पूरी तरह विजिबल हो गई। ये रोमियो था, रोमियो रॉबिन्सन, जो 100 सालों से अपनी प्रेमिका का इंतजार कर रहा था, लेकिन अब उसका इंतजार खत्म हुआ क्योंकि उसकी प्रेमिका लौट आई है और उसकी प्रेमिका कोई और नहीं बल्कि अनामिका ही है, जिससे वो बेइंतहा मोहब्बत करता है। घर आते ही अनामिका ने देखा ध्रुव उठ गया है और अपना रूटीन एक्सरसाइज कर रहा है। आजकल वो किसी पॉपुलर हॉलीवुड चाइल्ड एक्टर का एक्सरसाइज फॉलो कर रहा था, यहाँ तक कि अपने हेयर स्टाइल भी वो उसके जैसा ही रखता था। अनामिका को देखते ही ध्रुव ने मुस्कुराते हुए कहा, गुड मॉर्निंग अनु। अनामिका मुस्कुराती हुई, good morning my baby. Dhruv, मैंने आपके लिए प्रोटीन शेक बनाकर रख दिया है, आप जाकर पी लीजिए। ये सुनकर अनामिका ने उसे हग करते हुए कहा, मेरा समझदार बच्चा।
ध्रुव मुंह बनाकर, आपने मेरा हेयर स्टाइल बिगाड़ दिया यार। अनामिका डाइनिंग की ओर बढ़ती हुई बोली, कल से मैं तुम्हें गले ही नहीं लगाऊंगी। अपनी मॉम की बात सुनते ही ध्रुव ने लाड़ करते हुए कहा, आई लव यू मम्मा। ये सुनकर अनामिका ने मुस्कुराते हुए कहा, हूँ ठीक है। ध्रुव मुंह बनाकर, क्या ठीक है, लव you to बोलो मुझे। अनामिका, मैं क्यों बोलूं? ध्रुव अपना एक्सरसाइज छोड़कर अनामिका के पास आकर बोला, बोलो ना मम्मा। अनामिका मुस्कुराकर, okay I love you too. Dhruv अब मुस्कुराते हुए बोला, मेरी मम्मा बेस्ट है। अनामिका हंसती हुई, उफ इतनी सुबह सुबह मेरी तारीफ, बोलो क्या चाहिए तुम्हें? ध्रुव अपनी आंखें छोटी करता हुआ बोला, कुछ भी तो नहीं। अनामिका हंसती हुई, डोंट कॉल मी, तुम्हें बाइक चाहिए। ध्रुव, बाइक तो मुझे नेक्स्ट ईयर चाहिए, अभी तो कुछ बताना है आपको। अनामिका फ्रूट्स काटती हुई बोली, बताओ क्या बताना है? ध्रुव ने शर्माते हुए कहा, वो मम्मा मुझे एक लड़की से प्यार हो गया है। ये सुनते ही अनामिका के होंठ से चाकू छूटकर नीचे गिर गया और ध्रुव फौरन वहां से दफा हो गया। 9:30 बजे तक दोनों माँ बेटे तैयार होकर स्कूल और ऑफिस के लिए निकल गए। आज वे दोनों बाकी दिनों की अपेक्षा कुछ ज्यादा ही सुंदर लग रहे थे, इसलिए किसी की भी नजर आज इन दोनों माँ बेटे की जोड़ी से हट ही नहीं रही थी। शीतल आंटी ने तो आज इन दोनों की नजर भी उतारी थी। स्कूल वैन आने में आज 15 मिनट लेट होने वाला था क्योंकि गाड़ी सर्विसिंग के लिए दी हुई थी, वहां वक्त लग गया था, लेकिन अनामिका को तो जल्दी ऑफिस जाना था, इसलिए वो शीतल आंटी के पास ध्रुव को छोड़कर ऑफिस के लिए निकल गई। अनामिका के जाने के बाद शीतल आंटी ने ध्रुव को अपने पास बिठाया और बड़े प्यार से पूछी, बेटा कल रात 11 बजे तुम दोनों घर आए हो, किसी पार्टी में गए थे क्या? ध्रुव ने भी भोलेपन से जवाब दिया, नहीं दादी मॉम, हम किसी पार्टी में नहीं गए थे, बल्कि पार्क गए थे। ये सुनकर शीतल आंटी हैरान हो गई क्योंकि उन्होंने कल शाम 5 बजे के आसपास अनामिका और ध्रुव को कैब से कहीं जाते हुए देखा था और रात 10 बजे के बाद भी उन्होंने उनके घर पर लॉक लगे देखा था। कोई इतने वक्त तक भला पार्क में घूमता है क्या? दरअसल शीतल आंटी को कल इन दोनों की थोड़ी फिक्र होने लगी थी क्योंकि एक महीने के दरमियान उनकी और अनामिका की बॉन्डिंग काफी अच्छी हो गई थी। साथ ही वे ध्रुव को भी अपने पोते के जैसा ही समझती थीं और जब से उन्हें ये पता चला था कि इन दोनों माँ बेटे का इस दुनिया में एक दूसरे के सिवाय कोई भी नहीं है, तब से उन्हें उनसे हमदर्दी हो गई थी। अब उन्होंने हैरानी से पूछा, ध्रुव बेटा क्या सच में तुम दोनों पार्क गए थे? ध्रुव ने एक्साइटमेंट के साथ कहा, दादी मॉम वो पार्क नहीं हेवन है, हेवन। नेक्स्ट टाइम आप भी हमारे साथ चलना, वहां मैं गारंटी देता हूं आपको भी वहां से वापस आने का मन ही नहीं करेगा। शीतल जी हंसती हुई, अच्छा तो फिर ठीक है, हम भी चलेंगे नेक्स्ट टाइम। ध्रुव, पता है दादी मॉम, ड्राइवर अंकल ने कहा था वहाँ प्यासी आत्मा रहती है, वहाँ मत जाओ, वहाँ से कोई भी औरत जिंदा वापस नहीं आती, बट हमने उनकी एक नहीं सुनी और चले गए डेविल पार्क।
शीतल आंटी ने हड़बड़ाते हुए कहा, का क्या क्या नाम बताया पार्क का? ध्रुव ने कहा, वैसे तो उस पार्क का नाम रोजमेरी पार्क है, लेकिन सब उसे डेविल पार्क कहते हैं। शीतल आंटी ने घबराते हुए कहा, त तुम दोनों डेविल पार्क गए थे? ध्रुव, हाँ जी। शीतल जी घबराती हुई, तुम दोनों पार्क के अंदर भी गए थे? ध्रुव, हाँ दादी मॉम, और पता है मैं वहाँ एक हैंडसम रैबिट से मिला। शीतल जी को अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था, क्योंकि इतने सालों में वहाँ से कोई भी लड़की जिंदा वापस नहीं लौटी है, तो फिर अनामिका कैसे वापस आ सकती है। उन्होंने एक बार फिर से कंफर्म करने के लिए पूछा, क्या अनु भी अंदर गई थी? ध्रुव, हाँ मम्मा भी अंदर गई थी। तभी वहाँ स्कूल वैन आ गई और शीतल जी बच्चों को स्कूल के लिए रवाना करने के बाद अपने घर जाने लगी। उनके मन में इस वक्त उथल पुथल मची हुई थी और इसी उथल पुथल में उन्हें सालों पहले की एक घटना याद आ गई जब वे यंग थी और उनकी शादी नहीं हुई थी। तब एक बार उत्सुकतावश वे अपनी बहन के साथ डेविल पार्क देखने चली गई थी और वो दिन उनकी जिंदगी की सबसे बुरी याद है, क्योंकि उन्होंने उस दिन अपनी छोटी बहन को हमेशा के लिए खो दिया था। अपनी छोटी बहन को याद करके शीतल जी की आंखें डबडबा गई थी, लेकिन अब उनके मन में अनामिका का ख्याल आया। वो भी तो जिज्ञासु प्रवृत्ति की लड़की है, अगर किसी दिन वो भी डेविल पार्क चली गई तो नहीं नहीं उसे डेविल पार्क के बारे में बताना ही पड़ेगा, वरना वो सचमुच वहां चली जाएगी। शीतल जी को अभी भी ध्रुव की बातों पर यकीन नहीं था और होगा भी कैसे, उन्होंने वहां साक्षात मौत को देखा था, इसलिए उन्हें पता था डेविल पार्क से कोई भी औरत जिंदा नहीं लौटती है। लगभग आधे घंटे में कैब ड्राइवर ने अनामिका को ऑफिस पहुंचा दिया था, लेकिन उसे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था कि वो अनामिका को जिंदा देख रहा है। उसे अभी भी ये किसी सपने जैसा लग रहा था। उसने तो अनामिका से अब तक 100 बार पूछ लिया था कि आप कोई और तो नहीं हो, आप भूत तो नहीं हो, और अनामिका उसके बेतुके सवालों को सुन सुनकर आज पूरे रास्ते हंसती रही। अब अनामिका रोज की तरह कैब ड्राइवर को thank you भैया कहकर अपने ऑफिस बिल्डिंग की ओर चली गई और कैब ड्राइवर उसे तब तक देखता रहा जब तक वो बिल्डिंग के अंदर नहीं घुस गई। अंदर आते ही अनामिका सीधे अपने केबिन में चली गई। आज उसके चेहरे की रौनक और होठों की बड़ी सी मुस्कुराहट देखकर किसी की भी नजरें उसके चेहरे से नहीं हट रही थी। एक तो वो हद से ज्यादा खूबसूरत है, ऊपर से उसकी इस कातिलाना मुस्कान ने सबकी हॉट बीट बढ़ा दी थी। केबिन में आते ही अनामिका ने देखा उसकी चेयर पर पहले से ही कोई बैठा हुआ है। उसने अपना चेहरा दूसरी ओर कर रखा है, इसलिए अनामिका को समझ नहीं आ रहा था कि वो कौन है, पर वो देख सकती थी वो शख्स कोई लड़की है। अब अनामिका ने सख्ती के साथ कहा, कौन हो तुम और मेरी परमिशन के बिना मेरी चेयर पर बैठने की तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई? ये सुनते ही वो लड़की पीछे पलट गई और अनामिका को खा जाने वाली नजरों से देखने लगी।
जैसे ही अनामिका ने उस लड़की का चेहरा देखा वो हैरानी से बोल पड़ी, आयशा मैम आप। आयशा ने गुस्से से कहा, हाँ मैं, और मुझे तुम्हारी चेयर में बैठने के लिए किसी की परमिशन की जरूरत नहीं है। अनामिका को उसकी बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी, लेकिन उसने उसे कोई रिप्लाई नहीं दिया। आयशा ने अब उसे ऊपर से नीचे तक घूरा और कहा, हाँ किसी एंगल से तुम खूबसूरत नहीं हो। ये सुनकर अनामिका ने अपनी हंसी बमुश्किल रोकी, क्योंकि पूरी कंपनी जानती है आयशा अनामिका की खूबसूरती से जलती है। अनामिका ने पोलाइटली कहा, मैम क्या आपको कोई काम है मुझसे? आयशा ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा, तुम जैसी मेरे किसी काम की हो ही नहीं सकती। ये सुनकर अनामिका खुद को रोक नहीं पाई और कड़े लहजे में बोली, what do you mean Ayesha ma'am? Ayesha ने हंसते हुए कहा, बनो मत, तुम्हें अच्छे से पता है मैं क्या कहना चाहती हूँ। अनामिका, क्या मुझसे काम में कोई मिस्टेक हो गई है? आयशा, अनजान तो ऐसे बन रही हो जैसे कोई दूध पीती बच्ची हो। अनामिका, मैं कुछ समझी नहीं। आयशा दांत पीसती हुई बोली, मैंने तुमसे कहा था ना विराट से दूर रहो, लेकिन शायद तुमने मेरी बातों को हल्के में ले लिया है। अनामिका, ये आप क्या कह रही हैं? आयशा, जो सच है वही कह रही हूँ, तुम्हें क्या लगा था मुझे तुम्हारे करतूतों का पता नहीं चलेगा? अनामिका हैरानी से, पर मैंने किया क्या है? आयशा गुस्से से चिल्लाती हुई, तुम विराट को अपने हुस्न के जाल में फंसाने की कोशिश कर रही हो। अनामिका चिल्लाती हुई, वॉट? जैसे ही अनामिका ने आयशा के मुंह से यह सुना कि वो उसे हुस्न के जाल में विराट को फंसाने वाली कह रही है, उसके होश उड़ गए। वो तो मानो अंदर तक हिल गई इन शब्दों से। हालांकि उसे ये पता था आयशा उसे लेकर अच्छे विचार नहीं रखती है, लेकिन उसने ये कभी नहीं सोचा था कि वो उसके लिए इतनी गिरी हुई सोच रखती है। आयशा अपनी भड़ास निकालती हुई फिर बोली, तुम्हें क्या लगा था मेरे पीठ पीछे तुम यहाँ गुल खिलाओगी और मुझे भनक भी नहीं लगेगी? मैं सब जानती हूँ तुम्हारा विराट के केबिन में बार बार किसी ना किसी बहाने से जाना और उसका अटेंशन पाने की कोशिश करना, यहाँ तक कि इम्पोर्टेंट फाइल देने के बहाने तुम उसके घर क्यों गई थी, मैं ये भी अच्छी तरह जानती हूँ। इतना बोलकर आयशा नफरत भरी नजरों से अनामिका को देखने लगी। अनामिका भी हैरानी से आयशा का चेहरा देख रही थी। आयशा दांत पीसती हुई, एक बात कान खोलकर सुन लो तुम, विराट तुम जैसी कैरेक्टरलेस लड़की के करीब कभी नहीं आएगा जिसने ना जाने कितनों के साथ रंगरलियां मनाई है। इसके आगे आयशा कुछ कहती उससे पहले ही अनामिका ने एक झन्नाटेदार तमाचा आयशा के गाल पर जड़ दिया और आयशा स्तब्ध सी अपने गाल पर होंठ रखकर उसे देखने लगी, क्योंकि उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि अनामिका ने उसे तमाचा मारा है। अनामिका ने अब गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे कैरेक्टर पर उंगली उठाने की?
तुम मेरे कैरेक्टर को जज करने वाली कोई नहीं होती हो, समझी तुम। आयशा ने अब गुस्से से अनामिका पर हौंत उठाते हुए कहा, तुम्हारी ये मजाल, तुमने मुझ पर हौंत उठाया। लेकिन अनामिका ने उसके हौंत बीच में ही रोक दिए और नफरत भरी नजरों से उसे देखने लगी। आयशा ने अब उसे धमकी भरे लहजे में कहा, तुम शायद भूल गई हो इस कंपनी में मेरी क्या पोजीशन है, मैं मिनटों में तुम्हारी छुट्टी कर सकती हूँ यहाँ से। धमकी सुनकर अनामिका कुछ कहने ही वाली थी कि आयशा ने टेबल से पानी का ग्लास उठाया और गुस्से से ग्लास का सारा पानी अनामिका के ऊपर फेंक दिया। लेकिन समय रहते ही अनामिका अपनी जगह से हट गई, जिससे वो भीगने से बच गई। पर अनामिका के पीछे जो शख्स खड़ा था वो पूरी तरह पानी से भीग चुका था। जब अनामिका और आयशा ने उस शख्स को देखा तो उनके होश उड़ गए, क्योंकि वो शख्स कोई और नहीं बल्कि उनका बॉस विराट ओबरॉय था। आयशा अब घबराती हुई विराट के पास आई और अपना नेपकिन निकालकर उसके गीले कपड़े को पोंछती हुई बोली, I am sorry sir, ये मेरी गलती है, एक्चुअली मैं पानी पी रही थी तभी अचानक मेरा पैर मुड़ गया और मैं इम्बेलेंस होकर नीचे गिरने लगी और ग्लास का पानी भी अनामिका के ऊपर गिरने वाला था, बट थैंकफुली वो वहां से हट गई। लेकिन मुझे नहीं पता था आप अनामिका के पीछे हैं। अभी आयशा की बात पूरी भी नहीं हुई थी कि विराट ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, गेट आउट। आयशा अब बहुत घबरा गई क्योंकि उसे लगने लगा कहीं विराट ने उसकी बातें सुन तो नहीं ली, पर ऐसा नहीं था। विराट जस्ट अभी अभी ही आया था, इसलिए उसने उनकी कोई भी बात नहीं सुनी थी। आयशा ने अब अपना बचाव करते हुए कहा, सर मेरे इरादे गलत नहीं थे, मुझे तो बस आपकी फिक्र है, इसलिए मैं अनामिका को एडवाइस दे रही थी। अनामिका तो इस ड्रामेबाज लड़की का drama देखकर हैरान थी, वो कितनी सफाई से झूठ बोलकर अपनी करतूत पर मिट्टी डाल रही थी, जबकि सच्चाई तो ये है कि उसने जानबूझकर उसके ऊपर पानी फेंका था और उसे बुरा भला भी बोला था। अगर अनामिका ने उसकी करतूत अपनी आंखों से नहीं देखी होती तो शायद वो भी आयशा की बातों में आ जाती। विराट अब फिर से चिल्लाता हुआ बोला, सुना नहीं तुमने, गेट आउट। विराट का गुस्सा देखकर एक बारगी अनामिका भी घबरा गई, लेकिन आयशा इतनी आसानी से यहाँ से जाने वाली कहाँ थी। खासकर अनामिका के साथ विराट को अकेला छोड़ने का रिस्क वो नहीं ले सकती थी, इसलिए उसने अब अपना पासा फेंकते हुए कहा, मैं तो यहाँ आपके न्यू प्रोजेक्ट के सिलसिले में बात करने आई थी सर, क्योंकि आपने इस प्रोजेक्ट के लिए अनामिका को अपना पीए बनाया है और मैं सीनियर होने के नाते अनामिका को काम समझाना चाहती थी ताकि वो अच्छे से आपके सभी कमांड्स और नीड समझ सके। मैं तो उसे आपके लिए तैयार करना चाहती थी ताकि आपको काम में कोई प्रॉब्लम ना हो। आयशा की बात सुनकर विराट के एक्सप्रेशन चेंज हो गए और वो अनामिका को गहरी नजरों से देखता हुआ बोला, अनु को तैयार मैं खुद करूंगा। दोनों लड़कियां विराट की डबल मीनिंग बात साफ साफ समझ रही थीं। आयशा के तो तन बदन में आग लग गई थी विराट के ये लफ्ज सुनकर, और अनामिका का भी खून खौल उठा था। लेकिन अनामिका ने मौके की नजाकत को समझते हुए गुस्से का घूंट पी लिया और अपना एक दांव खेलते हुए बोली, सर, अब आयशा मैम छुट्टी से वापस आ चुकी हैं तो मुझे लगता है अब मेरा इस प्रोजेक्ट पर कोई काम नहीं है। वैसे भी मुझे पीए बनने का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, जबकि आयशा मैम कई सालों से आपकी पीए है और वे आपको मुझसे बेहतर समझती हैं। आयशा को तो विश्वास ही नहीं हो रहा था अनामिका उसकी तारीफ कर रही है, इसलिए वो हैरानी से अनामिका को देखने लगी। अनामिका ने अपनी बात आगे जारी रखते हुए कहा, जब आयशा मैम मुझे काम समझा रही थी तब मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, इनफैक्ट सब मेरे सर के ऊपर से जा रहा था। मैं अब समझ चुकी हूँ पीए बनना मेरे वस की बात नहीं है, इसलिए आयशा मैम से अच्छी पीए आपके लिए कोई और हो ही नहीं सकती। हालांकि आयशा के लिए इतने अच्छे अच्छे वर्ड्स कहने में अनामिका की जान जा रही थी, लेकिन वो कहते हैं ना, मुसीबत में गधे को भी बाप बनाना पड़ता है। दरअसल अनामिका विराट से अपना पिंड छुड़ाने का ये सुनहरा मौका हौंत से जाने नहीं देना चाहती थी, इसलिए वो इस वक्त आयशा के कंधे पर गन रखकर निशाना साध रही थी। अनामिका की बातें सुनकर आयशा की तो बाँछें खिल उठी थी, उसे ऐसा लग रहा था जैसे अनामिका उससे डर गई है, इसलिए वो अपना हथियार डाल रही है, पर ऐसा कुछ नहीं था। अब आयशा भी अपनी टांग अड़ाती हुई बोली, सर अनामिका बिल्कुल सही कह रही है, वो आपकी पीए बनने के बिल्कुल भी लायक नहीं है। इनफैक्ट मुझे लगता है अगर वो आपकी पीए बनी तो ये प्रोजेक्ट आपके हाथ से निकल जाएगी और मैं अच्छे से जानती हूँ ये प्रोजेक्ट आपके लिए कितना जरूरी है, इसलिए मैं नहीं चाहती अनामिका की वजह से आपका कुछ नुकसान हो। विराट चुपचाप खड़ा इन दोनों लड़कियों की तर्कसंगत बातें सुन रहा था, पर वो उन्हें कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा था और उन दोनों को लग रहा था कि विराट उनकी बातों से कन्विंस हो रहा है, जबकि सच तो ये था कि विराट के कानों में जूं तक नहीं रेंगा था। आयशा ने अब मुस्कुराते हुए कहा, जिस तरह से मैं आपका ख्याल रख सकती हूँ मुझे नहीं लगता अनामिका आपका वैसा ख्याल रख पाएगी। तभी विराट ने अनामिका से मुखातिब होते हुए कहा, अनु मैंने कल तुम्हें जो फाइल दी थी क्या तुमने वो स्टडी कर ली? अगर नहीं की हो तो अच्छे से स्टडी कर लो एंड आज शाम तक तुम टीम भी रेडी कर लेना ताकि जितना जल्दी हो सके हम इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर सकें, और हाँ अब से तुम मेरी परमानेंट पीए हो। इतना कहकर विराट वहां से जाने लगा। तभी अनामिका और आयशा एक साथ बोल पड़ी, व्हाट आपके कहने का मतलब क्या है सर? विराट ने एक तिरछी मुस्कान के साथ कहा, आज से और अभी से मैं अनामिका को अपनी परमानेंट पीए अपॉइंट करता हूँ एंड आयशा अब तुम मार्केटिंग डिपार्टमेंट की मैनेजिंग डायरेक्टर की जिम्मेदारी संभालोगी। आयशा अब बिफर पड़ी, this is not fair, आप अनामिका को अपनी पीए नहीं बना सकते। विराट ने सीरियस ट्यून में कहा, मैं जब चाहूं तब किसी को भी अपनी पीए बना सकता हूं और जब चाहूं तब पीए की पोस्ट से हटा भी सकता हूं, और वैसे भी तुम मेरी पीए सिर्फ थ्री साल के लिए ही बनी थी, वो तो मैंने तुम्हें मौका देकर वन साल और बढ़ा दिया था। आयशा भावुक होकर बोली, मैं पिछले फोर सालों से आपकी पीए हूँ और मैंने कभी आपको कोई शिकायत का मौका नहीं दिया। मैंने अपनी हर ज़िम्मेदारी अच्छे से निभाई तो फिर आप मुझे क्यों रस्टिकेट कर रहे हैं? विराट, तुमने अपना काम ठीक किया, लेकिन मुझे तुमसे भी काबिल पीए की ज़रूरत है जो हर काम डेडिकेशन के साथ करे और तुम में मुझे वो डेडिकेशन नज़र नहीं आता। आयशा गुस्से से तो आपको डेडिकेशन इस अनामिका में नज़र आता है जिसमें पीए बनने की काबिलियत ही नहीं है। ये सुनकर विराट को गुस्सा आ गया और वो गुस्से से बोला, अनामिका ने जब से हमारी कंपनी ज्वाइन की है तब से उसने कंपनी को कई बेनिफिट्स दिलवाए हैं और लगातार अपनी काबिलियत का बेहतरीन प्रदर्शन किया है और उसकी इसी काबिलियत की वजह से ही उसे जल्दी प्रमोशन देकर हेड ऑफ़िस पर अपॉइंट किया गया था एंड अब से वो मेरी पीए है। इतना सुनते ही अनामिका ने कहा, लेकिन मुझे आपकी पीए बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है विराट सर और ना ही आपने मुझे इस अपॉर्चुनिटी के लिए पूछा है। विराट ने आदेशात्मक लहजे में कहा, तुमने कॉन्ट्रैक्ट ऑलरेडी साइन कर लिया है मिस अनामिका, इसलिए मुझे तुमसे पूछने की कोई जरूरत नहीं है। तुम मेरी पीए हो और इसी वक्त तुम अपने नए केबिन में शिफ्ट हो रही हो। अनामिका, कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से मैं आपकी पीए सिर्फ़ इस प्रोजेक्ट के लिए ही हूँ, प्रोजेक्ट के खत्म होते ही मैं आपकी पीए नहीं रहूँगी। विराट ने एक डॉक्यूमेंट अनामिका की तरफ़ बढ़ाते हुए कहा, ये कॉन्ट्रैक्ट पेपर है, इसे ध्यान से पढ़ो। अनामिका ने फौरन वो पेपर ले लिया और गौर से उसमें लिखे शब्दों को पढ़ने लगी। उसके साथ आयशा भी वो पेपर पढ़ने लगी। पेपर में साफ़ शब्दों में लिखा था, मिस अनामिका शर्मा को मिस्टर विराट ओबरॉय की स्थायी पीए घोषित किया जाता है और दोनों में से कोई भी यह कॉन्ट्रैक्ट तोड़ेगा तो उसे पेनल्टी के रूप में वन करोड़ रुपए देना होगा। कॉन्ट्रैक्ट पेपर पढ़कर अनामिका के होश उड़ गए, साथ ही आयशा के चेहरे का रंग भी उड़ गया था। अब अनामिका ने गुस्से से कहा, सर इसमें मेरी मर्ज़ी नहीं है। विराट ने इत्मीनान से कहा, मैंने कल शाम तुमसे ये पेपर पढ़ने के बाद ही साइन करने कहा था। अनामिका को याद आया कल शाम जब उसने कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन किया था तब विराट ने उससे सच में कहा था, पेपर पहले ध्यान से पढ़ लो, लेकिन उसके बाद विराट ने उसे अपनी हरकतों से उलझाकर उसका ध्यान भटका दिया था और वो घबराहट के मारे बिना पढ़े ही पेपर पर साइन करके चली गई थी। इसका मतलब विराट ने उसके साथ धोखा किया है, उसने उससे धोखे से कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया है। पर अब वो कुछ नहीं कर सकती थी क्योंकि चाहे धोखे से ही सही लेकिन उसने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है और इस कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ने के लिए उसके पास इस वक्त वन करोड़ रुपए नहीं है उसके अकाउंट में तो इस वक्त मुश्किल से ट्वेंटी लाख रुपए ही होंगे। ऊपर से हर मंथ उसकी सैलरी में से काफी बड़ी रकम घर की ईएमआई के लिए देनी होती है, साथ ही ध्रुव की एजुकेशन फीस और अदर खर्चे, और उसने तो सोचा था अगले मंथ वो अपने लिए एक कार भी ले लेगी। विराट अब वहां से जा चुका था और आयशा दुखी होकर चेयर में बैठी हुई थी। अनामिका को अब आयशा के लिए बुरा लग रहा था। भले ही उसने उसे बुरा भला सुनाया था, लेकिन वो इस बात से इनकार नहीं कर सकती थी कि विराट ने उसके साथ भी अच्छा नहीं किया है, कहीं ना कहीं उसने उसे भी धोखा दिया है। अनामिका ने अब नर्म लहजे में कहा, आयशा मैम आप सैड मत होइए, जब मेरे पास पर्याप्त पैसे हो जाएंगे तब मैं ये कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दूंगी। उसके बाद विराट सर के पास आपको पीए बनाने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं बचेगा। अनामिका की बात सुनते ही आयशा चिल्लाती हुई बोली, मत कहो मुझे मैम, क्योंकि अब मैम मैं नहीं हूँ बल्कि तुम हो मेरी। तुम एक ही झटके में मेरी सीनियर बन गई और मैं तुम्हारी जूनियर। मैंने कभी सोचा नहीं था अनामिका तुम इतनी गिरी हुई होगी, आखिर तुमने अपनी मुराद पूरी कर ही ली। तुमने मुझसे विराट को भी छीन लिया और मेरी पोजीशन भी छीन ली। अनामिका सफाई देती हुई बोली, आप मुझे गलत समझ रही हो मैम। आयशा ने अब कड़वाहट से कहा, पिछले फोर सालों से मैं विराट को अपना बनाने के लिए ना जाने कितने हथकंडे अपनाती रही, लेकिन उसने कभी नजरें उठाकर भी नहीं देखा मुझे। लेकिन तुम्हें यहाँ आए अभी एक मंथ ही हुआ है और वो तुम पर मर मिटा है। आखिर क्या किया है तुमने कि विराट ने तुम्हें इतनी बड़ी कीमत दी है? मैं भी तो जानूं तुमने कितनी रातें बिताई है उसके साथ, मैं भी तो जानूं वो एक नाजायज बच्चे की मां पर क्यों अपना दिल हार बैठा है। इतना कहकर आयशा बेहद नफरत के साथ उसे घूरने लगी, लेकिन अनामिका तो जैसे फ्रीज हो गई थी। उसके हलक से अब एक शब्द भी बाहर नहीं निकल पा रहा था, सिर्फ आंखों से आंसू निकल रहे थे। आयशा ने कितनी बड़ी बात कह दी थी, उसने अनामिका के बच्चे को नाजायज कहा था, वो ऐसे कैसे कह सकती है? वो तो अभी मासूम सा बच्चा है, उसे तो अभी इस शब्द का मतलब भी नहीं पता है। यहाँ आयशा और अनामिका के बीच माहौल बहुत टेंशन भरा हो गया था और वहाँ अपने केबिन में आने के बाद विराट सुकून से अपने चेयर में बैठा हुआ था। उसके जेहन में इस वक्त सिर्फ और सिर्फ अनामिका का ही ख्याल था, इसके अलावा वो और कुछ सोच ही नहीं पा रहा था। उसने अब अपनी रिंग फिंगर में पहने रिंग को देखा और बेसाख्ता मुस्कुरा उठा। उस छोटी सी रिंग में दो नाम खूबसूरती से खुदे हुए थे, अभय लवनु। शाम के फाइव बज चुके थे और ध्रुव रोज की तरह गेट के पास खड़ा होकर अपनी मॉम के ऑफिस से घर आने का इंतजार कर रहा था। आज स्कूल से आने के बाद उसने घंटों बैठकर एक बड़ी सी ड्राइंग बनाई थी जिसे वो अपनी मॉम को दिखाने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड था। लगभग फाइव मिनट बाद उसे अपनी मॉम आती हुई दिखी, पर ये क्या, आज उसकी मॉम के फेस में स्माइल नहीं थी बल्कि उदासी छाई हुई थी। तभी अनामिका की नजर भी ध्रुव पर पड़ी और वो अपने बेटे को अपने लिए इंतजार करता हुआ देख मुस्करा उठी। अब ध्रुव भी दौड़ता हुआ उसके पास आ गया और उससे लिपट गया। ध्रुव को गले लगाते ही अनामिका कुछ पल के लिए अपना सारा दुख दर्द भूल गई और प्यार से ध्रुव के माथे को चूमती हुई बोली, मेरा प्यारा बेटा, ध्रुव ने अनामिका का हैंड बैग लेते हुए कहा, आप बहुत थक गई हैं ना मम्मा? अनामिका बिल्कुल भी नहीं। ध्रुव, मम्मा आपको कुछ दिखाना है। अनामिका अपने कदम घर के अंदर रखती हुई बोली, अच्छा क्या दिखाना है मेरे नन्हे शैतान को? अंदर कदम रखते ही एक ठंडी हवा का झोंका अनामिका से टकराया, जिसे महसूस करके अनामिका की आंखें खुद ब खुद बंद हो गई और वो अपने भीतर एक अजब का सुकून महसूस करने लगी। साथ ही इस पल उसे ऐसा फील होने लगा जैसे उसकी जिंदगी की सारी परेशानियां, दुख तकलीफ धीरे धीरे खत्म होती जा रही है। तभी ध्रुव ने कहा, क्या हुआ मॉम, आप आंखें बंद करके क्यों खड़ी हैं? अनामिका मुस्कुराती हुई, बस यूं ही। कुछ देर बाद अनामिका चेंज करके लिविंग में आई और उसके आते ही ध्रुव ने रोल किया हुआ एक बड़ा सा ड्राइंग शीट उसके हाथ में थमाया। अनामिका ने अब मुस्कुराते हुए वो ड्राइंग शीट ओपन किया और हैरान रह गई क्योंकि ध्रुव ने उसमें डेविल पार्क का चित्र उकेरा था, वो भी हुबहू। अनामिका हैरानी से, ये तुमने बनाया है ध्रुव? ध्रुव मुस्कुराता हुआ, या ऑफ कोर्स मॉम। अनामिका मुस्कुराती हुई, वाओ I am impressed, अब तो तुम काफी अच्छा ड्राइंग बनाने लगे हो। ध्रुव, क्लास में सबसे अच्छी ड्राइंग मैं ही बनाता हूँ। अनामिका मुस्कुराती हुई, मेरा बेटा दिनों दिन और भी ज्यादा होशियार होता जा रहा है। ध्रुव एक्साइटमेंट से, तो चलो अब मुझे रिवॉर्ड दो। अनामिका मुस्कुराती हुई, वो आज हम तुम्हारा फेवरेट आइसक्रीम खाने चलेंगे। ध्रुव खुशी से, ओह really, all just get ready. इतना कहकर ध्रुव तेजी से रेडी होने के लिए चला गया और अनामिका मन ही मन ध्रुव के टैलेंट की तारीफ करती हुई उसका ड्राइंग देखने लगी, लेकिन तभी उसकी नजरें एक जगह पर ठहर गई और वो एकाएक हैरानी से चिल्लाई, ध्रुव। अपनी मॉम की इतनी तेज आवाज सुनकर ध्रुव दौड़ता हुआ लिविंग में आया और अनामिका से मुखातिब होता हुआ बोला, व्हाट हैपेंड मॉम? अनामिका ने अपनी फिंगर ड्राइंग के एक हिस्से पर रखकर कहा, ये ये तुमने कैसे बनाया? क्या तुमने हमारे अलावा भी किसी को देखा था वहाँ? दरअसल ध्रुव ने सफेद कमल के फूलों वाला झील बनाया था और झील के किनारे एक बड़ा सा पेड़ बनाया था। उस पेड़ के तने पर एक लड़का बड़ी ही शिद्दत से कुछ लिख रहा था, लेकिन उस लड़के का चेहरा सामने होने के कारण सिर्फ उसकी बैक ही नजर आ रही थी। उस लड़के के करीब एक लड़की भी खड़ी थी जिसने घुटने तक आते एक सुंदर सा फ्रॉक पहना हुआ था। उसके बाल कंधे तक आ रहे थे और उसने अपने हाथ में एक राउंड कैप पकड़ा हुआ था जिसमें रिबन लगा हुआ था। उस लड़की का चेहरा भी सामने की ओर था, इसलिए उसकी भी सिर्फ बैक ही नजर आ रही थी, लेकिन वे दोनों एक साथ बहुत ज्यादा प्यारे लग रहे थे। ये बिल्कुल वैसा ही नजारा था जैसे अनामिका ने अपने विजन में देखा था, लेकिन विजन जो सिर्फ अनामिका ने ही देखा था, ध्रुव ने नहीं, तो फिर वो सेम वैसा ही चित्र कैसे बना सकता है जैसा अनामिका के विजन में था। अनामिका तो आंखें फाड़े बस चित्र को ही देखे जा रही थी। उसका दिमाग भी मानो सुन्न पड़ा हुआ था क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा था कि ध्रुव को उसके इमेजिनेशन के बारे में कैसे पता चली, जबकि उसने तो उसे बताया ही नहीं है। अनामिका को अभी भी यही लग रहा था कि उसने डेविल में पार्क में जो सफेद कमल के फूलों वाला झील देखा था वो उसका सिर्फ इमेजिनेशन थी, यहाँ तक कि वे दोनों कपल लड़की और लड़का भी उसे अपनी इमेजिनेशन ही लग रहे थे, जबकि ये इमेजिनेशन नहीं बल्कि हकीकत है। ध्रुव मॉम ये तो मैंने बस यूं ही बना दिया था, मैंने वहाँ हमारे अलावा किसी को भी नहीं देखा था। अनामिका हैरानी से ये तुमने यूं ही बना दिया, पर ऐसे कैसे हो सकता है, रियलिटी में वहाँ कोई झील नहीं है, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा था वो वो झील, वो सफेद कमल, वो तो वो तो मेरी इमेजिनेशन थी ना। तो फिर अचानक अनामिका पैनिक सी करने लगी थी, जिसे देखकर ध्रुव थोड़ा घबरा गया था, क्योंकि अनामिका इतनी छोटी सी बात के लिए कभी भी इतनी सीरियस नहीं होती। ध्रुव ने अब अनामिका से कहा, मॉम शायद आपने ध्यान से नहीं देखा था, वहाँ पर एक फूलों वाला झील भी है। अनामिका हैरानी से, तुम सच कह रहे हो? ध्रुव हाँ मम्मा। ये सुनकर अनामिका को लगने लगा उसका दिमाग अब ब्लास्ट ही हो जाएगा, क्योंकि ये जो कुछ भी हो रहा था कुछ अजीब ही हो रहा था। ध्रुव मुंह बनाकर, मम्मा क्या अब हम आइसक्रीम खाने चलें? अब अनामिका को ख्याल आया वे दोनों तो आइसक्रीम पार्लर जाने वाले थे, पर अपने इन बेतुके थॉट्स की वजह से वो अपने बेटे की खुशी भी स्पॉयल कर रही है। अब अनामिका ने खुद को थोड़ा शांत किया और कहा, चलो रेडी हो जाते हैं। ध्रुव मुस्कुराता हुआ, ओके मॉम मैं ये ड्राइंग शीट रखकर आता हूँ, आप रेडी होते रहिए। अनामिका अब रेडी होने चली गई और ध्रुव उस ड्राइंग शीट को रोल करने लगा, लेकिन रोल करते करते वो रुक गया और दोबारा उसे ओपन करके गौर से अपनी ड्राइंग देखने लगा। ध्रुव को अच्छे से याद है उसने अपनी ड्राइंग में ये सफेद कमल के फूलों वाला झील नहीं बनाया था और ना ही उसने इस कपल का चित्र बनाया था। तो फिर ये किसने बनाया? अपने आप तो ये चित्र नहीं बन सकता, किसी न किसी ने तो इसे बनाया ही होगा। पर सोचने वाली बात तो ये है कि घर में उसके अलावा और कोई भी नहीं था। ध्रुव अभी यही सब सोच रहा था कि उसे अनामिका की आवाज आई, ध्रुव जल्दी आओ। ध्रुव ओके मॉम। ध्रुव ने अब उस ड्राइंग शीट को रोल किया और उसे ले जाकर अपने छोटे से स्टडी रूम में रख दिया। उसके बाद वो अपनी मॉम के पास चला गया, लेकिन उसके जाते ही वो ड्राइंग शीट अपने आप ओपन हो गई और उसमें मौजूद बेजान चित्र ऐसा नजर आने लगा जैसे ये चित्र नहीं बल्कि असल दुनिया है। चित्र में मौजूद बड़े बड़े पेड़ हवा के झोंकों से हिलने लगे, पीले नारंगी रंग के पत्ते पार्क की सड़कों पर गिरने लगे, गुलाबी सफेद पर्पल रंग के तरह तरह फूल बर्फ की तरह जमीन में बिछने लगे, रंग बिरंगी तितलियां और जगमग करती जगनुओं की झुंड मंडराने लगी और झील में मौजूद हजारों सफेद कमल के फूल सूरज की रोशनी से चमकने लगे और वो लड़का कोई धुन गुनगुनाता हुआ पेड़ के मोटे तने पर अपनी प्रेमिका का नाम लिखने लगा और उसकी प्रेमिका मंत्रमुग्ध सी अपने प्रेमी की आवाज में खोने लगी। लगभग ट्वेंटी मिनट बाद दोनों माँ बेटे तैयार हो गए थे। अनामिका ने आज ब्लैक क्रॉप टॉप और ब्लू डेनिम जीन्स पहना था, कानों में ड्रॉप इयरिंग कैरी किया था और होठों पर चेरी ब्लॉसम लिपस्टिक लगाया था। वो इस वक्त इतनी ज्यादा खूबसूरत लग रही थी कि रोमी रोमियो अपनी पलकें झपकाना ही भूल गया था। ध्रुव भी कुछ कम नहीं लग रहा था। उसने आज लाइट ब्लू कलर का टी शर्ट और ब्लू जीन्स पहना था और ब्लैक गॉगल के साथ तो वो बिल्कुल हीरो लग रहा था। कुछ ही देर में वे दोनों कैब में थे और आइसक्रीम पार्लर जा रहे थे। अनामिका ने अपनी दोस्त जूही को भी कॉल कर दिया था और वो भी अपने घर से रेडी होकर निकल गई थी। लगभग 40 मिनट में वे बेंगलुरु के एक फेमस आइसक्रीम पार्लर पहुंच चुके थे, जहां जूही पहले से ही उनका इंतजार कर रही थी। कैब से उतरते ही ध्रुव ने अपना गॉगल पहन लिया। उसके बाद वो बड़ी ही अदा के साथ चलता हुआ जूही के पास जाने जाने लगा। जूही तो इस छोटे यंग आदमी को देखकर अपनी पलकें ही नहीं झपका पा रही थी। उफ, ये तो अभी से ही इतना चार्मिंग है, पता नहीं बड़ा होने के बाद ये कितनों के दिल की धड़कन बनेगा। हेलो जूही मासी, कहाँ खो गई आप? ध्रुव की आवाज से जूही की तंद्रा टूटी। वो तो इस हैंडसम लड़के का फ्यूचर देखने में खोई हुई थी। अब उसने ध्रुव को गले लगाते हुए कहा, हेलो बच्चा, तुम्हारी मम्मा कहाँ है? मुझे कहीं नजर नहीं आ रही। ध्रुव, वे कैब वाले अंकल से कुछ बातें कर रही हैं, आप बताइए आप यहाँ अकेली ही आई हैं या अपने बॉयफ्रेंड को भी लेकर आई हैं? जूही ने हंसते हुए कहा, मेरा बॉयफ्रेंड पैदा ही नहीं हुआ है अब तक, शायद भगवान जी मेरे लिए बॉयफ्रेंड बनाना ही भूल गए। ध्रुव ने अपना चश्मा जरा नीचे करते हुए कहा, आपको नहीं लगता ऐसा कहकर आप एक हैंडसम लड़के की तौहीन कर रहे हैं? जूही ने कंफ्यूज होकर कहा, क्या मैं समझी नहीं। ध्रुव, ओफो, आई मीन टू से भगवान जी ने आपका बॉयफ्रेंड थोड़ा लेट से बनाया होगा, हो सकता है वो अभी चार साल का ही हो और इस वक्त आपके सामने ही खड़ा हो। इतना सुनना था कि जूही उसे मारने के लिए आगे आती हुई बोली, बदमाश, मुझसे फ्लर्ट करोगे तुम? लेकिन ध्रुव अपनी जगह से फौरन दूर छिटक गया और हंसता हुआ बोला, डोंट हीट मी मासी, I was just kidding and मैं तो जस्ट फ्लर्ट करने की प्रैक्टिस कर रहा था। जूही हैरानी से, व्हाट, तुम फ्लर्ट करने की प्रैक्टिस कर रहे थे? But you are just a four year old boy, तुम अभी छोटे हो, तुम्हारे खेलने कूदने की उम्र है अभी। ध्रुव मुंह बनाकर, मैं बड़ा हो गया हूँ यार। जूही हंसती हुई, हाँ तुम्हारे लक्षण तो बड़े वाले ही हैं। तभी वहां अनामिका भी आ गई। उसके बाद वे तीनों बातें करते हुए उस बड़े से आइसक्रीम पार्लर के अंदर चले गए। अंदर आते ही उन्होंने देखा यहाँ तो कई अलग अलग फ्लेवर और वैरायटीज के आइसक्रीम का मेला लगा हुआ है, जिसमें इंडियन एंड फॉरेन दोनों तरह के आइसक्रीम शामिल हैं। आइसक्रीम प्रेमियों का भी यहाँ अच्छा खासा भीड़ हो रखा था। कुछ अपनी सीट्स में बैठकर आराम से आइसक्रीम खा रहे थे तो कुछ खड़े खड़े ही आइसक्रीम एंजॉय कर रहे थे और कुछ तो यहाँ फोटोज रील्स वगैरह बनाने में मशगूल थे। उन तीनों ने भी अपनी अपनी पसंद की आइसक्रीम्स ऑर्डर कर दिया। उसके बाद वे बातें करते हुए अपनी आइसक्रीम एंजॉय करने लगे। जूही, क्या तुम्हें पता है ये आइसक्रीम पार्लर एक जमाने में कॉफी हाउस हुआ करती थी? अनामिका हैरानी से, मुझे इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है। जूही, मुझे भी कोई आइडिया नहीं था, वो तो मुझे मॉम ने बताया था एक बार। अनामिका, फिर क्या हुआ, कॉफी हाउस को बंद क्यों कर दिया गया? जूही, मैंने सुना है आज से लगभग 100 साल पहले बेंगलुरु शहर में एक लव स्टोरी बड़ी फेमस थी और ये कॉफी हाउस भी उनकी याद में बनवाया गया था। अनामिका एक्साइटमेंट के साथ, वाओ, मुझे पुरानी कहानियां बहुत पसंद है, खासकर लव स्टोरीज। जूही, पर मुझे भी ये लव स्टोरी पूरी नहीं पता, बस इतना ही पता है कि ये लव स्टोरी कोई रोज और रोमी नाम के कपल की थी जो यहाँ के मोस्ट पावरफुल फैमिली से बिलोंग करते थे। अनामिका रोज और रोमी का नाम सुनते ही अचानक अनामिका के दिमाग में तेजी से कुछ कौंधने लगा, जैसे कि वो इन दोनों को बहुत अच्छे से जानती है। तभी जूही ने कहा, अनु क्या हुआ, तुम अपना सिर पकड़कर क्यों बैठ गई? तभी अनामिका ने गंभीर आवाज में कहा, ये गलत अफवाह है, कॉफी हाउस को उनकी याद में नहीं बनवाया गया था, बल्कि इसी कॉफी हाउस में उन दोनों ने एक दूसरे को पहली बार देखा था। जूही हैरानी से, वॉट पर ये तुम्हें कैसे पता? जूही ने जैसे ही अनामिका के मुंह से ये सुना कि इसी कॉफी हाउस में रोज और रोमी ने पहली बार एक दूसरे को देखा था तो वो एकदम शॉक्ड हो गई, क्योंकि अनामिका ने तो खुद आज पहली बार रोज और रोमी का नाम सुना था, तो फिर उसे उनकी प्रेम कहानी के बारे में कैसे पता होगी। जूही, I think तुम किसी दूसरी लव स्टोरी की बात कर रही हो। अनामिका गंभीर आवाज में, आज से 100 साल पहले ये जगह बिल्कुल अलग थी, उस वक्त यहाँ चारों ओर हरियाली ही हरियाली हुआ करती थी और वातावरण में पॉल्यूशन नहीं बल्कि ताजगी घुली होती थी। इस जगह पर जो कॉफी हाउस था वो उस जमाने के युवाओं के लिए एक खास केंद्र हुआ करता था। रोज और रोमी ने एक दूसरे को पहली बार इसी कॉफी हाउस में देखा था और पहली ही नजर में वे एक दूसरे के प्यार में पड़ गए थे। उसके बाद वे दोनों एक दूसरे को देखने के लिए हर रोज यहाँ किसी ना किसी बहाने आया करते थे। जूही हैरानी से, ये सब तुम्हें कैसे पता अनु? अनामिका ने उसे उसी गंभीर आवाज में आंसर दिया, because I am Rosemary. Anamika के ये कहते ही एक ठंडी हवा उसके आसपास मंडराने लगी और उसे महसूस करके अनामिका स्वतः ही मुस्कुरा उठी। लेकिन अनामिका की बात सुनकर जूही और ध्रुव एक साथ चिल्ला उठे, वॉट? उनकी तेज आवाज से अनामिका को जैसे होश आया और होश आते ही उसके सिर में बहुत तेज दर्द होने लगा। उसने अब दर्द के मारे अपना हाथ अपने सिर पर रख लिया। तभी ध्रुव ने हैरानी से कहा, मम्मा आर यू जोकिंग, आप रोजमेरी कैसे हो सकती हैं, आप तो अनामिका हैं। अनामिका धीरे से बोली, मैंने कब कहा मैं रोजमेरी हूँ? जूही हैरानी से, तुमने जस्ट अभी तो कहा कि तुम रोजमेरी हो। अनामिका, तुम दोनों पागल हो गए हो क्या, मैं ऐसा क्यों कहूंगी?
जूही, अनु तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? अनामिका, तुम फिक्र मत करो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कुछ देर की खामोशी के बाद जूही ने कहा, क्यों ना हम एनिमल्स देखने चले, पास में ही एक जू है। ध्रुव एक्साइटमेंट से, हाँ मम्मा चलो ना प्लीज। अनामिका ने टाइम देखते हुए कहा, पर अब तो जू बंद हो गया होगा। जूही ने भी टाइम देखते हुए मायूस होकर कहा, हमें पहले आइडिया क्यों नहीं आया? अनामिका, इट्स ओके, हम फिर कभी चले जाएंगे। ध्रुव, मम्मा क्या मैं एक और आइसक्रीम खा सकता हूँ? अनामिका, बिल्कुल भी नहीं, तुमने ऑलरेडी तीन खाई है। ध्रुव मुंह बनाकर, जूही मासी। जूही आई विंक करती हुई, खाने दो ना अनु, बच्चा है अभी, ये जब बड़ा होगा तो खुद ही ये सब खाना बंद कर देगा। इतना सुनना था कि ध्रुव ने एटीट्यूड के साथ कहा, मैं भी अब बड़ा हो चुका हूँ, वो तो मैं आप दोनों के लिए आइसक्रीम ऑर्डर करना चाहता था, अपने लिए नहीं। अनामिका अपनी हंसी दबाती हुई बोली, ओह तो तुम हमारे लिए आइसक्रीम ऑर्डर करना चाहते थे, बट हम भी अब बच्चे नहीं हैं, हमें भी नहीं खानी है आइसक्रीम। वे अभी बातें ही कर रहे थे कि अचानक उन्हें कुछ लोगों के जोर जोर से चिल्लाने की आवाजें सुनाई दी। वे अब हैरानी से अपने आसपास देखने लगे। उन्हें कई सारे लोग इधर उधर भागते हुए नजर आए। उन्होंने देखा पार्लर के अंदर भी बहुत से लोग शोर करते हुए घुस रहे हैं और देखते ही देखते अब यहाँ भगदड़ जैसा माहौल बन गया था। जूही ने अब एक लड़की से पूछा, आप सब ऐसे भाग क्यों रहे हो? उस लड़की ने कहा, पास वाले जू से दो टाइगर पिंजरे से छूटकर इसी ओर आ रहे हैं, इसलिए हम सब अपनी जान बचाने के लिए यहाँ घुस आए हैं। मैंने सुना है उन्हें आज ही यहाँ शिफ्ट किया गया था और वे बेहद खूंखार हैं। ये सुनते ही अनामिका और जूही घबरा उठी, पर तभी उन्हें आभास हुआ ध्रुव उनके साथ नहीं है। ध्रुव को अपने पास ना पाकर अनामिका की जान हलक में आ गई और अब वो ध्रुव को ढूंढने लिए दौड़ती हुई एंट्रेंस की ओर जाने लगी, क्योंकि वो समझ गई थी ध्रुव टाइगर देखने के लिए बाहर निकल गया है। जूही उसे रोकती हुई बोली, अनु तुम मत जाओ बाहर, वे जानवर बहुत खतरनाक हैं। अनामिका ने इमोशनल होकर कहा, मेरी जान से ज्यादा जरूरी मेरे बच्चे की जान है, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगी। इतना कहकर वो वहां से चली गई और बाहर आते ही उसने देखा सड़क पूरी खाली हो गई है, क्योंकि सब अपनी जान बचाने के लिए यहाँ वहाँ छुप चुके हैं। अब वो सड़क पर आ गई और ध्रुव को पुकारती हुई इधर उधर नजरें दौड़ाने लगी। तभी उसे ध्रुव कुछ दूर सड़क के बीचों बीच खड़ा नजर आया, जो गौर से एक डायरेक्शन में देख रहा था। अनामिका अब तेजी से उसकी ओर जाने लगी ताकि उसे लेकर वो कहीं छुप सके, लेकिन तभी उसे कुछ लोगों की तेज आवाज सुनाई दी जो आसपास दुकानों और इमारतों में छुपे हुए थे। वे सब उसे उधर जाने से मना कर रहे थे और वापस अंदर जाने को कह रहे थे, क्योंकि एक टाइगर बहुत तेजी से भागता हुआ उसी ओर आ रहा था। लेकिन अनामिका को अपनी जान की परवाह नहीं थी, वो बस अपने बच्चे को बचाना चाहती थी, इसलिए वो इन सब की बातों को नजरअंदाज करके ध्रुव के पास पहुंच गई। उसने अब ध्रुव को अपने सीने से लगाया और उसे अपनी गोदी में उठाकर वहां से भागने लगी। लेकिन ध्रुव ने उसे रोकते हुए कहा, मम्मा स्टॉप, मुझे टाइगर देखना है। अनामिका ने उसे डांटते हुए कहा, चुप करो तुम, ये कोई कार्टून्स हैं बल्कि रियल एनिमल्स हैं, अगर तुम उसके सिकंजे में आ गए तो वे तुम्हारा एक हड्डी भी नहीं छोड़ेंगे। ये सुनकर ध्रुव डर गया। उसे अब अपनी गलती का एहसास हुआ। वो बेवकूफ़ों की तरह बिना सोचे समझे ही बाहर उन्हें देखने के लिए चला आया था। वे दोनों अब तेजी से भागते हुए पास ही एक दुकान की ओर जा रहे थे। उन्हें देखकर सबकी धड़कनें बढ़ी हुई थी और सब उनकी सलामती के लिए दुआ कर रहे थे। लेकिन जब मुसीबत आती है तो छप्पर फाड़ के आती है। अनामिका का पैर अचानक स्लिप हो गया और वो ध्रुव के शांत सड़क में ही गिर गई। लेकिन इससे पहले कि वे दोनों उठकर दोबारा भागते, एक टाइगर उनके बेहद करीब पहुंच गया। जैसे तैसे अनामिका और ध्रुव अपनी जगह से उठे, पर अब वे वहां से भाग नहीं सकते थे क्योंकि टाइगर अब ठीक उनके सामने फोर मीटर की दूरी पर खड़ा था और उन्हें ही घूर रहा था। ध्रुव और अनामिका की अब डर के मारे हालत खराब हो गई थी। साथ ही उन्हें देखने वाले लोग भी डर के मारे थूक गटकने लगे थे। ध्रुव डरते हुए, मम्मा अब हम क्या करें मम्मा? अनामिका ने ध्रुव को अपने पीछे छुपा लिया और इमोशनल होते हुए कहा, इससे बचना मुश्किल है बेटा, पर अगर हम सूझबूझ से काम ले तो हम दोनों में से किसी एक की जान बच सकती है। तुम अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ये जब हम पर हमला करेगा तब मैं इससे भिड़ने की पूरी कोशिश करूंगी और उसी टाइम पर तुम अंदर चले जाना और दरवाजा अंदर से बंद कर लेना। ध्रुव चिल्लाते हुए, मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूंगा मम्मा, मैं आपको मरता हुआ छोड़कर नहीं जाऊंगा कहीं। अगर आपको कुछ हुआ तो मैं कैसे रहूंगा, ये सब मेरी वजह से हुआ है, सब मेरी ही गलती है। इतना कहकर ध्रुव रोने लगा, लेकिन अनामिका ने उसे चुप कराते हुए कहा, तू मेरा अच्छा बच्चा है ना, मेरी हर बात मानता है, ये बात भी मान जाओ। ध्रुव चिल्लाता हुआ, कभी नहीं। तभी वो टाइगर धीरे धीरे चलता हुआ उनके और भी करीब आ गया। अब वे दोनों डर के मारे थरथराने लगे। ध्रुव डरता हुआ, मम्मा भागो। अनामिका, हम नहीं भाग सकते, इनकी स्पीड हमसे ज्यादा होती है। मैंने एक किताब में पढ़ा था, हमें शिकारी जानवरों को कभी पीठ नहीं दिखानी चाहिए, बल्कि उसकी आंखों में देखना चाहिए, इससे वे घबरा जाते हैं। ध्रुव मुंह बनाकर, कहाँ से मिली आपको ये बकवास बुक मॉम? अनामिका, ध्रुव हमें कभी भी किताबों को बकवास नहीं कहना चाहिए। ध्रुव मुंह बनाकर, यहाँ हमारी वॉट लगी पड़ी है और आपको उस बुक की पड़ी है। अनामिका, मैं कोशिश करती हूँ, क्या पता ये ट्रिक काम कर जाए। इतना कहकर अनामिका उस टाइगर की आंखों में देखने लगी। ध्रुव भी साइड से अपना सिर निकलकर उसकी आंखों में देखने की कोशिश करने लगा, लेकिन उसे देखते ही वो डर के मारे दोबारा अपनी माँ के पीछे छुप गया। टाइगर अब सिर्फ आधे मीटर की दूरी पर ही खड़ा था और अनामिका डर से कांपते हुए उसकी आंखों में ही देख रही थी। वे दोनों काफी देर तक ऐसे ही एक दूसरे की आंखों में देखते रहे। हालांकि अनामिका को विश्वास था वो उस टाइगर को डरा नहीं पाएगी, फिर भी वो आखिर तक कोशिश करना चाहती थी। अब टाइगर बस उस पर झपटने ही वाला था। अनामिका ने भी डर के मारे अब अपनी आंखें बंद कर ली, लेकिन तभी उसने ध्रुव की आवाज सुनी, wow mom you are really courageous. ये सुनते ही अनामिका ने अपनी आंखें खोली और एकाएक हैरान हो उठी, क्योंकि वो टाइगर सचमुच उससे डरकर भाग गया था, वो भी किसी कुत्ते की तरह। अब चारों ओर तालियों की गड़गड़ाहट गूंजने लगी। यहाँ सबने अभी अभी अनामिका की हिम्मत देखी थी, पर उन्हें क्या पता था वो टाइगर अनामिका से नहीं बल्कि किसी और से डरकर भागा था। तभी वहाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की रेस्क्यू टीम आ गई। अब तक एक टाइगर पकड़ा जा चुका था और वे दूसरे की तलाश में थे। अनामिका और ध्रुव ने उन्हें बताया टाइगर अभी अभी उस डायरेक्शन की ओर गया है और अभी वो ज्यादा दूर नहीं गया होगा। उनके जाने के बाद ध्रुव अपनी मम्मा से लिपटते हुए बोला, अब तो मुझे भी आपकी उस बकवास बुक में थोड़ी थोड़ी इंटरेस्ट आने लगी है। तभी अनामिका ने कहा, मुझे नहीं लगता वो मुझसे डरकर भागा है। ध्रुव, मम्मा आप बिल्कुल उसकी आंखों में आंखें डाली हुई थीं, वो आपसे ही डरकर भागा है। My mamma is the best. Anamika ने हैरानी से कहा, क्या मेरी आंखें इतनी डरावनी है कि एक टाइगर भी इससे डर गया? तभी अनामिका के कानों से एक आवाज टकराई, तुम्हारी आंखें बेहद खूबसूरत है, बिल्कुल तुम्हारे दिल की तरह। ये आवाज सुनते ही अनामिका इधर उधर देखने लगी, लेकिन उसे यहाँ कोई भी नजर नहीं आया। पर इस बार उसने क्लियर आवाज सुनी थी, ये किसी मर्द की आवाज थी जो बेहद ही अट्रैक्टिव थी। उसकी धड़कनें अब एक्सप्रेस की रफ्तार से धड़क रही थी और वो अपने करीब किसी को साफ साफ महसूस कर पा रही थी। ध्रुव, मम्मा व्हाट हैपन्ड, आप किसे ढूंढ रही हैं इधर उधर? अनामिका, तुमने तुमने वो आवाज सुनी? ध्रुव हैरानी से, कौन सी आवाज और किसकी आवाज? अनामिका, वो वो एक आदमी की आवाज। ध्रुव, पर यहाँ तो हम दोनों के सिवा और कोई भी नहीं है मॉम, पता नहीं आपने किसकी आवाज सुनी। अनामिका, हो सकता है ये मेरा कोई वहम हो। पर तभी उसे फिर से अपने करीब वही मर्दाना आवाज सुनाई दिया, मैं वहम नहीं हकीकत हूँ, तुम्हारा मेरा वजूद तुमसे है और मैं वजूद हूँ तुम्हारा। ये सुनने के बाद अनामिका अपनी जगह पर ही फ्रीज हो गई, क्योंकि इस बार वो समझ गई थी ये उसका कोई वहम नहीं है बल्कि ये हकीकत ही है। अब अंदर छुपे हुए लोग एक एक करके बाहर आने लगे। उनमें से कुछ आकर अनामिका को साबसी भी देने लगे, लेकिन अनामिका को तो जैसे कोई होश ही नहीं था। वो इस वक्त बस उस आवाज के बारे में ही सोच रही थी। कुछ देर बाद जूही भी उनके पास आ गई और वो भी उन दोनों के तारीफों के पुल बांधने लगी, पर अनामिका को इस वक्त अपनी तारीफ सुनने का जरा भी मन नहीं था, इसलिए वो कोई बहाना करके अपने घर के लिए रवाना हो गई। घर आने के बाद भी अनामिका खाना बनाते हुए उसी आवाज के बारे में सोच रही थी। हालांकि उसे ये बेकार की बातें लग रही थी, लेकिन वो चाहकर भी खुद को उस आवाज के बारे में सोचने से रोक नहीं पा रही थी।
ये एक बार की बात होती तो वो इसे वहम समझकर इग्नोर भी कर देती, लेकिन पिछले कुछ दिनों से उसके साथ ये बार बार हो रहा था और वो समझ ही नहीं पा रही थी कि उसके साथ ये क्यों हो रहा है। वो जितना उस आवाज के बारे में सोच रही थी उतना ही उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसने पहले भी कभी ये आवाज सुनी है, और पता नहीं क्यों उसका दिल उस आवाज को बार बार सुनने के लिए बेचैन सा होने लगा है। ऐसा लग रहा था जैसे वो खींची चली जा रही है उस शख्स की ओर जिसकी ये आवाज है। खाना खाने के बाद ध्रुव सो गया था, लेकिन उसके बगल में लेटी अनामिका बार बार करवटें बदल रही थी क्योंकि उसकी आंखों से नींद कोसों दूर थी और वो इस वक्त बहुत ज्यादा बेचैन थी। और उसकी इस बेचैनी का कारण कोई और नहीं बल्कि उसके पूर्व जन्म का प्रेमी रोमियो था, जिसने सालों पहले भी बिल्कुल इसी तरह से अनामिका उर्फ रोजमेरी की नींद चैन करार सब कुछ छीन लिया था। हालांकि अनामिका को अब रोमियो याद नहीं है, लेकिन उसका दिल मरने के बाद भी अपने प्रेमी को भूला नहीं है। इसलिए ही तो जब जब रोमियो उसके करीब होता है तब उसके दिल की धड़कनें अपने आप बढ़ जाती है। रोमियो की धड़कनें तो 100 साल पहले ही थम चुकी थी, लेकिन जब से उसकी प्रेमिका उसके पास लौट आई थी तब से वो अपने दिल को दोबारा धड़कता हुआ महसूस करने लगा था और जल्द से जल्द वो अपनी प्रेमिका को अपने वजूद से रूबरू करवाना चाहता था। लेकिन लेकिन जब तक उसकी प्रेमिका को अपने आप ही उसका पिछला जन्म और प्यार याद नहीं आ जाता तब तक वो चाहकर भी उसके सामने नहीं आ सकता, क्योंकि अगर वो गलती से भी उसके सामने आ गया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। दरअसल अनामिका के सबकॉन्शियस माइंड में इस वक्त उसके पिछले जन्म और पुनर्जन्म दोनों ही जन्म की यादें संग्रहित है, पर इस वक्त उसका दिमाग सिर्फ उसके पुनर्जन्म की यादों को ही इस्तेमाल करता है, क्योंकि पिछले जन्म की यादों से उसका कोई लेना देना नहीं है, इसलिए वो पुरानी यादें धुंधली सी हो गई है और इसी धुंधलेपन को धीरे धीरे क्लैरिफाई करना है ताकि अनामिका को उसकी बीती जिंदगी की सभी यादें धीरे धीरे करके याद आ जाए, साथ ही सब कुछ बैलेंस्ड भी रह सके। पर अगर अचानक से एक ही झटके में उसे उसकी पुरानी जिंदगी की याद दिला दे तो उसके ब्रेन को एक तेज झटका लग सकता है, जिससे उसकी कॉन्शियस माइंड और subconscious mind suddenly overwork pressure के कारण इनबैलेंस्ड हो जाएगा और एक्सेसिव स्ट्रेस ना सह पाने के कारण वो हमेशा के लिए अपनी चेतना भी खो सकती है, यहाँ तक कि उसकी जान भी जा सकती है। और रोमियो अपनी प्रेमिका को दोबारा नहीं खो सकता, इसलिए वो धीरे धीरे उसे सब कुछ याद दिलाना चाहता है। एक हफ्ते बाद इन दिनों विराट की कंपनी रॉबिन्सन्स के साथ किसी बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रही है, इसलिए काम के सिलसिले में रॉबिन्सन इंडस्ट्री के सीईओ अभिजीत रॉबिन्सन और अनामिका के बॉस विराट ओबरॉय की मुलाकात होती ही रहती है। अनामिका विराट की पीए है, इसलिए जाहिर सी बात है वो भी उनकी हर मीटिंग में शामिल होती है और ऐसी ही एक मीटिंग मुलाकात आज भी थी, लेकिन आज मीटिंग के दौरान अचानक अभिजीत रॉबिन्सन की नज़र अनामिका पर पड़ी तो वे उसे देखते ही रह गए। जब काफी टाइम तक भी उन्होंने अनामिका के चेहरे से नजरें नहीं हटाए तो अनामिका ने झिझकते हुए उनसे पूछा, सर what happen, क्या कोई प्रॉब्लम है? अभिजीत रॉबिन्सन ने उत्सुकता और हैरानी से कहा, क्या तुम पहले भी मुझसे मिल चुकी हो? अनामिका ने उन्हें हैरानी से जवाब दिया, जी नहीं। Abhijit Robinson, oh sorry, actually तुम्हारा चेहरा देखकर मुझे ऐसा लगा जैसे मैंने तुम्हें कहीं देखा है। Anamika, no problem sir, it's okay. अब रात के एट बज चुके थे और अनामिका इस वक्त खाना बनाते बनाते ध्रुव को होमवर्क करवा रही थी। तभी अचानक अनामिका का फोन रिंग करने लगा। उसने देखा जूही का कॉल है। अब उसने मुस्कुराते हुए कॉल रिसीव कर लिया और कहा, अब ये मत कहना तुम दोनों का फिर से झगड़ा हो गया है, मैं पहले ही बता देती हूँ, मैं इस बार तुम दोनों का पैचअप नहीं करवाने वाली। जूही ने मुंह बनाकर कहा, उससे पैचअप भी कौन चाहता है, बाहर जाए वो। अनामिका हंसती हुई, अच्छा ये बताओ इस बार कितने मिनट के लिए ब्रेकअप हुआ है तुम दोनों का? जूही मुंह बनाकर, मैं अब उससे कभी बात नहीं करूंगी। अनामिका हंसती हुई, मैं भी देखती हूँ ये चमत्कार कैसे होता है। जूही, अच्छा सुनो, मुझे तुम्हें एक इम्पोर्टेंट बात बतानी है। अनामिका, हाँ बोलो, क्या बतानी है? जूही, उस आयशा ने कल की पार्टी में तुम्हें सबके सामने इंसल्ट करने का तगड़ा प्लान बनाया है। अनामिका हैरानी से, क्या बात कर रही हो? वे दोनों अब बातें करने में मशगूल हो गईं, लेकिन बेचारा ध्रुव होमवर्क करते करते अब परेशान हो गया था। इसलिए उसने अब खुद से बात करते हुए कहा, काश मेरे पास मैजिक होता, मैं यूं चुटकी बजाकर अपना होमवर्क पूरा कर लेता। ध्रुव के ये कहते ही अचानक एक चुटकी की आवाज आई और दूसरे ही पल उसने देखा उसका होमवर्क पूरा हो चुका है। ध्रुव तो हक्का बक्का हो गया, ये देखकर उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि उसके पास अब पावर आ गया है। उसने अब चेक करने के लिए अपनी चुटकी बजाई और कहा, मैं अपना होमवर्क खुद कर सकता हूँ, मुझे किसी मैजिक की कोई जरूरत नहीं है। उसके ये कहते ही दोबारा उसका होमवर्क पहले जैसा इनकम्प्लीट हो गया और ये देखकर ध्रुव खुशी से झूम उठा। अब वो दौड़ता हुआ अनामिका के पास गया और उसका हाथ पकड़कर खींचता हुआ बोला, मम्मा चलो ना, मैं आपको एक मैजिक दिखाऊंगा, मेरे पास अब सुपर पावर आ गए हैं। अनामिका, बेटा मैं जरूरी बातें कर रही हूँ मासी से, चलो जाओ तुम अपना होमवर्क पूरा करो। ध्रुव, वही तो दिखाना है मम्मा, मैं जादू से अपना होमवर्क कर सकता हूँ। अनामिका ने उसकी बातों पर ध्यान नहीं दिया और जूही से बातें करती हुई सब्जी में चम्मच चलाने लगी। जब ध्रुव के बार बार बोलने पर भी अनामिका उसकी नहीं सुनी तो वो अपना मुंह फुलाकर वहां से चला गया। अब वो चुपचाप सोफे पर मुंह फुलाकर बैठ गया, लेकिन तभी किसी ने उसके फूले हुए गालों को प्यार से खींचा। ध्रुव ने मुंह बनाकर कहा, आप जाओ ना मासी से इम्पोर्टेंट बातें करो। तभी किसी ने दोबारा उसके गाल खींचे। ध्रुव ने अब पलटकर पीछे देखा और गुस्से से कहा, मम्मा मुझे आपसे बात नहीं करना यार। लेकिन पीछे कोई नहीं था। ध्रुव ने अब हैरानी से किचन की ओर देखा। अनामिका अभी भी जूही से बातें करते हुए खाना बना रही थी। अब वो डर गया और तेजी से किचन की ओर भागा, लेकिन आधे रास्ते में ही वो रुक गया और खुद से बोला, मेरे पास अब सुपर पावर्स हैं, शायद ये उसी का असर है। तभी वहां अनामिका आ गई और उसे अपने पास खींचती हुई बोली, हूँ अब बोलो क्या कह रहे थे तुम। उसके इतना कहते ही अनामिका का फोन दोबारा रिंग करने लगा। ध्रुव मुंह बनाकर, मैं कह रहा था जूही मासी और आपकी इम्पोर्टेंट बातें अभी खत्म नहीं हुई होगी, आप दोनों अच्छे से बातें कर लीजिए। अनामिका उसके बालों में हाथ फेरती हुई बोली, जूही का नहीं मेरे बॉस का कॉल है। बॉस का नाम सुनते ही ध्रुव को विराट का चेहरा याद आने लगा। उसने उसे एक बार देखा था, काफी हैंडसम है वो। अनामिका ने कॉल रिसीव करते ही कहा, हेलो सर। कॉल की दूसरी ओर से विराट की आवाज आई, हेलो ब्यूटीफुल। ये सुनते ही अनामिका का दिमाग खराब हो गया, लेकिन उसने अपने गुस्से को जब्त करते हुए कहा, आपने इस वक्त कॉल किया है, शायद आपको कोई जरूरी काम होगा मुझसे। विराट, काम तो बहुत है तुमसे, लेकिन तुम कुछ काम करने ही नहीं देती। अनामिका गुस्से से, अगर आपको कोई काम नहीं है तो मैं कॉल कट कर देती हूँ। विराट, ओके ओके, मुझे तुमसे एक जरूरी काम है। अनामिका, बोलो क्या काम है। विराट, वो एक्चुअली I miss you, क्या मैं तुम्हारे घर आ सकता हूँ? मुझे बस तुम्हें देखना है एक बार, मुझे तुम्हारी याद आ रही है। ये सुनते ही अनामिका ने गुस्से से कहा, अपनी हद पर मत करो विराट। विराट, उफ, तुम्हारे मुंह से अपना नाम सुनकर अब मैं खुद को कैसे रोकूं हदे पार करने से। अनामिका उसे कुछ बोलने ही वाली थी कि ध्रुव ने फोन ले लिया और गुस्से से बोला, ओ हेलो मिस्टर विराट, मेरी मॉम को परेशान मत करो। अनामिका ने तुरंत ध्रुव से फोन ले लिया और कॉल कट कर दिया। उसके बाद वो लंबी लंबी सांसें लेने लगी। ध्रुव अब दौड़ता हुआ किचन की ओर चला गया ताकि अपनी मॉम के लिए पानी का ग्लास ला सके। तभी अनामिका का फोन फिर से रिंग करने लगा। अनामिका ने देखा विराट उसे फिर से कॉल कर रहा है। उसने उसका कॉल रिसीव ही नहीं किया, लेकिन विराट बार बार उसे कॉल करता रहा। अनामिका ने अब फ्रस्ट्रेट होकर फोन ऑफ करने के लिए अपना फोन उठाया। तभी उसने देखा विराट ने उसे एक मैसेज भेजा है, अनु कॉल रिसीव करो वरना मैं अभी तुम्हारे घर आ जाऊंगा। अनामिका अब घबरा गई और तुरंत विराट का कॉल रिसीव कर ली। कॉल रिसीव होते ही विराट ने कहा, अनु अनु मेरी बात करवाओ ध्रुव से। अनामिका गुस्से से, तुम नाम भी मत लो मेरे बेटे का। विराट, अनु प्लीज एक बार बात करवाओ मेरी उससे। अनामिका, क्यों क्यों करवाऊं मैं तुम्हारी बात उससे? विराट, प्लीज अनु मुझे उससे बात करनी है। अनामिका गुस्से से, मैं तुम जैसे इंसान से अपने बेटे की बात कभी नहीं करवाऊंगी, समझे तुम। विराट गुस्से से, मैंने कहा मेरी बात करवाओ अनु। अनामिका चिल्लाती हुई, कभी नहीं, मेरा बेटा तुमसे कभी बात नहीं करेगा। विराट गुस्से से, तुम्हारा बेटा अनु तुम कह रही हो वो तुम्हारा बेटा है, तुम ऐसे कैसे कह सकती हो, वो सिर्फ तुम्हारा बेटा नहीं है। अनामिका भावुक होकर, वो वो मेरा ही बेटा है ध्रुव, मेरा ही बच्चा है, तुम कोई नहीं होते मेरी ममता पे सवाल करने वाले, वो सिर्फ मेरा बच्चा है, मेरा, समझे तुम, मेरा है वो। इतना कहकर अनामिका रोने लगी। तभी विराट ने कहा, अनु क्या तुम्हें पता है ध्रुव का बाप कौन है?
ये सुनते ही अनामिका अब घबरा गई। उसे अब ऐसा लगने लगा जैसे ध्रुव का पिता अभी यहाँ आ जाएगा और ध्रुव को उससे छीन कर ले जाएगा। वो अब चिल्ला उठी, मैंने कहा ना ध्रुव सिर्फ मेरा बेटा है, उस पर सिर्फ मेरा हक है, मैं माँ हूँ उसकी, मैं ही असली माँ हूँ उसकी, समझे तुम, कोई मुझसे मेरा बच्चा नहीं छीन सकता। मैंने ध्रुव को पाला है, वो मेरा बेटा है, मेरा बच्चा है वो। अनामिका अब जोर जोर से रोने लगी। तभी ध्रुव वहां पानी लेकर आया, लेकिन जब उसने अपनी माँ को रोते हुए देखा तो वो दौड़ते हुए उसके करीब गया और उसके आंसुओं को पोंछते हुए बोला, मम्मा मम्मा मत रोइए, प्लीज प्लीज शांत हो जाइए। अनामिका ने अब उसे अपने सीने से लगा लिया और बिलखने लगी। ध्रुव उसके बालों को सहलाता हुआ उसे शांत करने की कोशिश करने लगा, लेकिन अनामिका का रोना बढ़ता ही जा रहा था। अब वो ध्रुव के चेहरे को चूमती हुई बोली, जब पहली बार मैंने तुम्हें अपनी गोदी में उठाया था तब खुद को दुनिया की सबसे खुशकिस्मत माँ समझा था, लेकिन ये दुनिया कहती है मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ। ध्रुव उसके माथे को चूमता हुआ बोला, मम्मा शांत हो जाओ, मैं आपका ही बेटा हूँ। अनामिका रोती हुई, अगर तुम मुझसे दूर चले गए तो मैं मर जाऊंगी, मैं मर जाऊंगी तुम्हारे बिना बेटा, तुम मेरी जान हो। ध्रुव भी अब रोने लगा और उससे लिपटते हुए बोला, मैं आपसे दूर कभी नहीं जाऊंगा माँ। अनामिका रोती हुई, मैं तुम्हें खुद से दूर जाने ही नहीं दूंगी, मैं पूरी दुनिया को बताऊंगी तुम मेरे ही बच्चे हो, मैंने तुम्हें जन्म दिया है, तुम मेरे ही अंश हो। सो अभी कहानी जारी रहेगी।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।